ज्यादा कुछ नहीं है, आज हमें चेक पॉइंट रेगुलेशन पढ़ना है, जिसमें हम जी वन चेक पॉइंट एक होता है, जी टू चेक पॉइंट होता है, एक एम चेक पॉइंट होता है जिसे स्पिंडल चेक पॉइंट भी कहा जाता है। इन तीनों के बारे में पढ़ना है और ये बहुत बेसिक है, ज्यादा इसमें कुछ नहीं है, ठीक है। और कुछ एक्सपेरिमेंट आपने पहले भी देखे होंगे कि अगर हम जी वन फेज की सेल को जी टू में फ्यूज कर दें, जी वन को एस में फ्यूज कर दें, एम में फ्यूज कर दें, तो क्या आपके एक्सपेक्टेड आउटकम हो सकते हैं। तो वो एक्सपेरिमेंट्स हैं, तो वो हमें यहाँ पर देखने हैं। बिल्कुल काफी बड़ा होमवर्क मिलने वाला है, लेकिन वो ऐसा नहीं है कि एक दो दिन में सबमिट करना है, वो एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस होगी, टाइम आपके लिए दिया जाएगा, लेकिन आपको कैसे करना है वो ज्यादा जरूरी है बताना, तो आप बिल्कुल वैसे ही कीजिएगा। तो देखिए चेक पॉइंट होते क्या है, नाम से पता चल रहा है चेक पॉइंट। तो चेक पॉइंट हमारी लोकल लाइफ में भी अगर हम बात करें तो हमने कई बार सुने होते हैं, कुछ कुछ होते हैं ना पॉइंट्स होते हैं, चेक पॉइंट होते हैं। जैसे स्पेशली हम बॉर्डर की बात करें, आप अगर इंडिया से किसी दूसरे देश में जा रहे हैं तो एक प्रॉपर चेक होती है। चेकिंग किस चीज की होती है कि भाई आप क्या लेके जा रहे हैं, क्या नहीं लेके जाते। तो ये बॉर्डर चेक पॉइंट होता है बेसिकली, ठीक है, कि आप ऐसा कोई सामान तो नहीं लेके जा रहे जो दूसरी कंट्री के लिए हार्मफुल हो। तो वैसे ही सेल में तीन चेक पॉइंट होते हैं, क्योंकि सेल डिवीजन मतलब कि क्या है, जैसे अगर हम बात करें मियोसिस की, अगर हम बात करें माइटोसिस की, तो एक सेल से एक नई चीज आप बना रहे हैं और वो जो नई चीज है आगे जाके आपकी बॉडी के बहुत सारे फंक्शन को मेंटेन करने वाली है। तो सेल ही basically basic unit of life होती है, सेल ही बेसिक यूनिट ऑफ बॉडी है, जितने भी मेटाबॉलिक पाथवे हैं सेल के अंदर ही चल रहे हैं। तो जरूरी है कि आपको सेल के डिवीजन के टाइम ही चेक करने, करना कि जो जो प्रोसेस होनी चाहिए वो हुई है या नहीं हुई है। तो वो ही आपके चेक पॉइंट्स के थ्रू होता है। तो बेसिकली चेक पॉइंट करते क्या है, ये कंट्रोल करते हैं progression of the cell cycle. Cell cycle जब एक फेज से दूसरे फेज में जा रही है, जब उसमें प्रोग्रेशन हो रहा है उसको कंट्रोल करेंगे। इंश्योर करते हैं कि सारी चीजें एक्यूरेट हो रही हैं और सही समय पे हो रही हैं या नहीं, क्योंकि जीवन में जो चीज होनी है जैसे ऑर्गेनल डुप्लीकेशन, वो जीवन में ही हो जाए और सही समय पे हो और सही तरीके से हो, उसको आप एस फेज में नहीं कराएँगे। एस फेज में अगर सिंथेसिस है तो वो एस फेज में ही हो, अच्छे से हो, जी टू फेज में वो ना हो। तो ये सारी चीजें इसी चेक पॉइंट के थ्रू ही क्या किया जाता है, कंप्लीट किया जाता है। क्रिटिकल होते हैं ये check point for maintaining integrity of the cell DNA and preventing uncontrolled cell division.
क्योंकि सेल अगर अच्छे से डिवाइड कर रहा है, सही समय पे डिवाइड कर रहा है तो ठीक है, लेकिन अगर ये इम्प्रॉपर तरीके से डिवाइड हुआ, इसके पास बहुत ज्यादा सेल डिवीजन होता है, बहुत सेल प्लोरिफरेशन हो रहा है, तो वो कैंसर भी तो कॉज कर सकता है, कर सकता है कि नहीं कर सकता है, क्योंकि यही कंडीशन आपकी कैंसर की है। सो दैट इज कैंसर। तो करना क्या रहता है कि प्रॉपर डिवीजन हो, उसका भी हमें ख्याल रखना है। थ्री मेन चेक पॉइंट होते हैं, एक जी वन होता है, जी टू होता है और एम चेक पॉइंट। तो नाम से ही समझ में आ रहा है, एक ऐसा चेक पॉइंट होगा जो जी वन स्टेज में होगा, एक ऐसा चेक पॉइंट जो जी टू में होगा और एक ऐसा चेक पॉइंट जो एम फेज में, स्पेशली स्पिंडल चेक पॉइंट इसको कहा जाता है, जो आपके मेटाफेज से एनाफेज में ट्रांजिशन हो रहा है ये उसी को वेरीफाई करता है, मतलब स्पिंडल फाइबर के अटैचमेंट को ये वेरीफाई करता है। तो जरा डायग्राम में अगर आप देखें तो सारी स्टेजेस यहाँ मेंशन है, जी वन है, फिर एस फेज होती है, जी टू होता है एंड एम होता है। और बाकी आपका पूरा सी डी के और साइक्लिन का भी यहाँ पर डायग्राम दे दिया गया है कि जी वन में अगर हम बात करें तो कौन-कौन से सी डी के और साइक्लिन होते थे, अब तो आपको रट जाने चाहिए। साइक्लिन डी है, सी डी के फोर एंड सिक्स था। अब अगर हम बात करें कि एस फेज में कौन-कौन सा साइक्लिन और सी डी के था, पहले अगर हम ट्रांजिशन की भी बात कर लें तो ट्रांजिशन में आपका सी डी के टू आ जाता है क्योंकि ये ट्रांजिशन स्टेज है, दिस इज ट्रांजिशन। तो चलिए भाई ट्रांजिशन लिख दीजिए, दैट इज जी वन एस। तो जी वन एस ट्रांजिशन में क्या-क्या आपको मिलने वाला है, cyclin E and C D K two. S phase की बात करें तो साइक्लिन ए और सी डी के टू यहां आपको देखने को मिलता है, तो कुछ इस तरीके से है। आप एम फेज की बात करें तो cyclin B and C D K one यहां पर प्रेजेंट होगा। और हर एक जगह जो है उनके इनहिबिटर्स भी दिए हुए हैं, ये कहाँ पे किस चीज को कौन इनहिबिट करेगा। तो अगर आपको याद आ रहा हो, मैंने आपको बताया था जब हम ट्रांजिशन के बारे में पढ़ रहे थे, हम जी से जब एस ट्रांजिशन और एस फेज रेगुलेशन के बारे में बात कर रहे थे, तब हमने पी ट्वेंटी सेवन के बारे में पढ़ा था। पी ट्वेंटी सेवन एक ऐसा प्रोटीन था जो आपके C D K two cyclin E के कॉम्प्लेक्स को इनहिबिट कर रहा था। तो ये देखिए जरा उनके साथ में इनहिबिटर भी लिखे हुए हैं। तो कुछ आपके इनहिबिटर होते हैं जैसे P twenty seven, P twenty one, P fifty seven, ये कलेक्टिवली साइक्लिन ई, ए और सी डी के टू कॉम्प्लेक्स को कर देते हैं इनहिबिट। अगर आप दूसरे इनहिबिटर्स की बात करें जो साइक्लिन जी वन के साइक्लिन जैसे साइक्लिन डी और सी डी के फोर सिक्स को इनहिबिट करते हैं, वो पी फिफ्टीन होते हैं, सिक्सटीन होते हैं, एटीन एंड नाइनटीन।
तो ये देखिए जी वन, तो इसको याद रखने का क्या फॉर्मूला है, जैसे आप बात करें जी वन, तो जी वन मतलब यहाँ से ये आपको वन लेना है और बाकी सारे ये आपके वन वन से शुरू होंगे, मतलब कि जैसे पंद्रह, सोलह, सेवनटीन को काट के एटीन एंड नाइनटीन, तो G one then one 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 five six eight nine, कुछ इस तरीके से। तो जी वन में जो आपके वन वाले हैं वो सारे आएंगे। फिर यहां पर अगर आप बात करते हैं एस फेज और जी टू की, तो यहां पर आपके टू टू वाले आने हैं। टू टू में कौन कौन सा आएगा, जैसे कि ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी वन और एक ये अलग से है दैट इज फिफ्टी सेवन। तो आप कुछ इस तरीके से भी इनको माइंड में रख सकते हैं। तो ये कुछ इनिबिटर्स हैं। अगर आप बात करें तो वी वन स्पेसिफिक इनिबिटर हमने देखा था भाई, जो काइनेज वगैरह भी दे रहा था, ये आपको एम फेज की माइटोटिक में देखने को मिलेगा। तो स्पेशली यहां पर इनिबिशन के लिए कुछ ऐसा प्रोटीन नहीं होता, जो वी वन एंड टू है ये स्पेसिफिक आपके एम फेज में इनिबिट करेगा। ऑल्दो वी वन एक काइनेज है, ये जहां प्रेजेंट होगा जी वन में भी जी टू में भी, तो यहां पर भी ये इनिबिशन को शो करेगा। लेकिन जो आपकी एम फेज है वहां पर इस तरीके के कोई प्रोटीन नहीं है, वहां पर आपका वी होता है that is V one and V two, तो ये यहां पर इनिबिट करेंगे। ठीक, तो ये साथ में एक कंपाइल सा डायग्राम है जिसमें हमने कुछ छोटी छोटी चीजों को फिर से इंक्लूड कर लिया, रिवाइज कर लिया। अब बात आती है चेक पॉइंट की। तो जो जी वन चेक पॉइंट होता है उसमें क्या इंश्योर किया जाएगा, वहां पर एश्योर किया जाएगा कि सेल साइज क्या प्रॉपर है, न्यूट्रिएंट जितने चाहिए हैं उतने ही है, ग्रोथ फैक्टर जिसकी जरूरत है वो सारे हैं, और डीएनए डैमेज को देखा जाएगा, क्योंकि ये एक ऐसी स्टेज है जहां पर आपका जो डीएनए है वो क्रोमेटिन फॉर्म में है, एम फेज से कंडेंसेशन शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर क्रोमेटिन के फॉर्म में है, तो देखना जरूरी है क्या डीएनए में कोई डैमेज तो नहीं है, क्योंकि आगे चल के उसका रेप्लिकेशन करना है। मान के चलिए डीएनए में कोई डैमेज हुआ और उसी डैमेज्ड का आप रेप्लिकेशन अगर बना दें तो जितना भी आगे रेप्लिकेशन बनेगा सब में डैमेज होगा। तो जरूरी है यहाँ पर देखना पहले रेप्लिकेशन के कि कोई डैमेज तो नहीं था। तो चार चीजें देखी जाएंगी, जैसा आपको बताया गया था कि सेल साइज में बड़ा होगा तो साइज देखी जाएगी, न्यूट्रिएंट देखे जाएंगे, ग्रोथ फैक्टर और डीएनए डैमेज के बारे में। फिर जी टू फेज की अगर आप बात करें तो G two phase check point G two phase में प्रेजेंट होता है और जी टू चेक पॉइंट में अगेन सेल साइकिल और डीएनए रेप्लिकेशन को देखा जाएगा, क्योंकि एस फेज में जो डीएनए रेप्लिकेशन फॉर्म में आया है, पूरा रेप्लिका बना हुआ है, तो प्रॉपर रेप्लिकेशन हो गया है या नहीं हुआ।
ऐसा तो नहीं है कि कोई ऐसा आपका मटेरियल था कि जो कि रेप्लिकेशन जिसका नहीं हुआ था और वो आपकी जी टू फेज में, क्योंकि एस फेज में ही कंप्लीट रेप्लिकेशन कराना है तो जी टू फेज में जाते ही देखा जाएगा कि रेप्लिकेशन कंप्लीट हुआ है या नहीं। एम फेज में स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट होता है जो क्रोमोसोम अटैचमेंट को खाली इतना देखना है कि जो काइनेटोकोर है वो स्पिंडल फाइबर से प्रॉपर अटैच्ड है या नहीं। और अटैचमेंट को आप देख भी चुके थे, कल मैंने आपको बता दिया था करेक्ट अटैचमेंट और एरर अटैचमेंट कैसे होता है। ठीक, तो ये होते हैं आपके तीन चेक पॉइंट और हर एक जगह किस चीज की चेकिंग होगी ये आपको दिखा दिया गया है। तो जो जो चीज आपको बताई है वो यहाँ पर लिखी हुई है कि टाइप ऑफ चेक पॉइंट एक जीवन चेक पॉइंट होता है। ये primarily decision point of the cell कहलाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि primarily decision point for a cell क्या होता है तो that is G one check point. यहीं से क्योंकि शुरुआत जी वन से होनी है इसीलिए यहीं पे ये डिसीजन करेगा या प्राइमरी डिसीजन यही लिया जाता है। यहाँ पे किस चीज को इंश्योर किया जाता है अबाउट द साइज, और देखा जाएगा कि सेल साइज में लार्ज हुआ है या नहीं। Is the cell large enough to divide? Cell division करना है तो उसकी साइज लार्ज हुई है या नहीं। अब डिवीजन होना है तो सफिशिएंट एनर्जी होनी जरूरी है। एनर्जी कहां से मिलेगी? न्यूट्रिएंट से। तो न्यूट्रिएंट की चेकिंग होगी भाई कि न्यूट्रिएंट प्रॉपर है या नहीं। कुछ मॉलिक्यूलर सिग्नल्स होते हैं यहाँ पे जो positive clue from the neighbouring cell, जैसे कि आपके कुछ ग्रोथ फैक्टर, तो जो आपकी दो सेल है वो प्रॉपर सिग्नलिंग या फिर वहां से कुछ पॉजिटिव क्लू नेबरिंग सेल से रिसीव हो पा रहे हैं या नहीं हो पा रहे, ये प्रॉपर सेल या जो आपके ग्रोथ फैक्टर है उससे बाइंड ये सेल कर पा रही है या नहीं कर पा रही। तो सिग्नलिंग की चेकिंग होगी और साथ ही साथ डीएनए की इंटीग्रिटी देखी जाएगी कि जो आपका डीएनए आप सिंथेसिस में भेज रहे हैं वो कोई डैमेज में तो नहीं है, उसमें प्रॉपर इंटीग्रिटी तो है, वो प्रॉपर स्टेबल तो है, ये देखा जाता है। अब क्या होगा कि जब ये सारी चीजें आपकी चेक कर ली जाएंगी, इन चारों चीजों को, तो क्या एक सिग्नल मिल जाएगा कि हाँ भाई ठीक है, अब आप अपनी सेल को भेज सकते हैं डिवीजन के लिए। तो क्या लिखा है, if a cell receive necessary clue it irreversibly commit to the division. कहने का मतलब ये है after the checking all four point, cell अगर रिसीव करे नेसेसरली क्लू तो ये आपका इरिवर्सिबल डिवीजन में चला जाएगा। मतलब अब आपकी सेल अगर एक बार एस फेज में गई तो ये वापस जी वन में नहीं आएगी, क्योंकि ये साइकिल का क्रम ऐसे चलता है, जी वन फिर एस जी टू एम। अगर एक बार सेल एस फेज में गई तो आप उसको वापस जी वन में नहीं ला सकते, तो इसीलिए ये पूरा चेक पॉइंट यहाँ पर दिया गया है। तो सेल में क्या होगा, इरिवर्सिबल, इरिवर्सिबल जो रिवर्स नहीं हो सकता, जो एक ही डायरेक्शन में रहेगा, तो फिर आपका कमिट हो जाता है टू डिवीजन। फिर अगर ऐसी कोई कंडीशन थी भाई कि आपकी सेल जो है उसमें प्रॉपर किसी तरीके से कोई चीज, कोई पॉइंट इनकम्प्लीट रह गया, तो ऐसी कंडीशन में सेल को रेस्टिंग फेज में भेज दिया जाता है, that is called G zero phase, और फिर रिज्यूम करा जाएगा डिवाइडिंग व्हेन कंडीशन इंप्रूव्ड। तो अगर ऐसी कोई कंडीशन है जो अभी इंप्रूव्ड नहीं हुई है तो सेल को एस फेज में ना भेज के जी जीरो फेज में रेस्ट करने के लिए भेज दिया जाएगा। एक बार कोशिश करी जाएगी कि उस कंडीशन को आप इंप्रूव कर दीजिए, देन आप डिवीजन में चले जाइए, अदरवाइज आपकी सेल जी जीरो फेज में रहेगी, नो वर्क नो डिवीजन। ठीक, फिर जी टू चेक पॉइंट में जो एम फेज के पहले होने वाला चेक पॉइंट है, बिफोर एम फेज या माइटोसिस, इसमें इंश्योर किया जाता है कि हेल्दी डॉटर सेल में अनडैमेज्ड डीएनए, जो कि आपका यहीं पे देख लिया गया था कि भाई डीएनए की इंटीग्रिटी ठीक है या नहीं, तो डॉटर सेल में जो आपका अनडैमेज्ड डीएनए आया है उसमें डीएनए की इंटीग्रिटी की डीएनए में कोई डैमेज तो नहीं है, ये आपकी जी टू फेज का है। देन ये सिंथेसिस के बाद, एक्चुअली इसको ना ऐसे लिख देना चाहिए क्योंकि ये दोनों टर्म अगर सिमिलर होंगे तो आपको कंफ्यूजन होगा। एस फेज में क्या होता है कि आपका पूरा डीएनए हो गया है सिंथेसाइज, तो जो सिंथेसिस डीएनए है, तो इसीलिए लिखा है कि जो हेल्दी डॉटर सेल होगी, तो ये सिंथेसिस डीएनए की बात कर रहे हैं, जो न्यूली सिंथेसाइज हुआ है डीएनए, उस न्यूली सिंथेसाइज डीएनए में तो कोई डैमेज नहीं है, एक चीज प्लस में DNA replication, complete DNA replication यहां देखा जाएगा। डीएनए में जो रेप्लिकेशन हुआ है वो कंप्लीट हुआ है या नहीं, ऐसा तो नहीं है कि भाई रेप्लिकेशन ना हुआ हो और पूरी सेल जी टू फेज में आई हो। तो इनडायरेक्टली ये करता क्या है कि फिर से वही काम करने वाला है कि डीएनए डैमेज और इंटीग्रिटी को डिटेक्ट करने वाला है। तो ये आपके पूरे पॉइंट्स होते हैं जी वन और जी टू में। अगर ऐसा हुआ कि सब कुछ ठीक है, इफ ऑल इज वेल, सारी चीजें ठीक है, तो इसको प्रोसीड कर दिया जाएगा कि चलिए आप मियोसिस में चले जाइए, अदरवाइज इसको हेल्ट कर दिया जाएगा प्रोग्रेशन के लिए। अगर डीएनए में कोई डैमेज है तो उसको ठीक किया जाएगा, उसके लिए कुछ पाथवे होते हैं, हम अभी देखेंगे डीएनए डैमेज पाथवे, तो ठीक किया जाएगा और फिर उसको दोबारा भेजा जाएगा।
स्पिंडल चेक पॉइंट बड़ा सिंपल होता है, इसको कई बार metaphase to anaphase transition check point भी कहा जाता है, जो इसी फेज में आपको मिलेगा। यहाँ पर क्रोमोसोम सेग्रीगेशन के बारे में, क्रोमोसोम का अटैचमेंट स्पिंडल फाइबर से प्रॉपर हुआ है या नहीं, इसकी अश्योरिटी की जाती है कि ये क्या अटैचमेंट प्रॉपर शो कर रहा है या नहीं। यदि ऐसा हुआ कि कोई इश्यूज आ गए हैं, इफ एनी इश्यूज अराइज हो गए हैं, तो चेक पॉइंट डिले हो जाएगा, एनाफेज में करेक्शन कर दिया जाएगा। तो जब तक करेक्शन नहीं होगा तब तक सेल आगे नहीं जाएगी। तो इस तरीके से तीन बार आपकी सेल को चेक पॉइंट से होके जाना पड़ेगा। जब सारी चीजें इंश्योर हो जाती हैं तब जाके आपकी एक नई डॉटर सेल का फॉर्मेशन होता है। सेल डिवीजन में जो हमने इतनी आसानी से सारी चीजें पढ़ ली थी कि आपका प्रोफेज है, फिर प्रोमेटाफेज है, फिर मेटाफेज है, एनाफेज है, टीलोफेज है, ये सारा हमने ऐसे देख लिया था। लेकिन इतनी आसानी से आपकी सेल डिवाइड नहीं करती, इन पूरे चेक पॉइंट में जाएगी। अगर कोई दिक्कत है तो फिर डिले कर दिया जाता है प्रोसेस के लिए। तो डिले होगा तो क्या होगा, वो जो 24 आवर लग रहे हैं वो बढ़ जाएंगे। अब वो किस फेजेस पे रुका है, कितने समय के लिए रुका है, तो उस बेसिस पे वेरिएशन हो जाएगा। ठीक, तो ये तो भाई एकदम बेसिक हो गया। अब बात आती है कि जैसे मैं आपको कह रही हूँ कि कुछ सिग्नलिंग होगी जो ग्रोथ फैक्टर के बारे में हमने देखा, ठीक है। तो growth check point pathway basically कितने टाइप के होते हैं उनके बारे में लिखा हुआ है कि जब भी कोई सेल स्टार्ट करती है डिवीजन, तो जब उसको दूसरी फेज में जाना रहता है तो ग्रोथ फैक्टर, जैसे कि हमने जी वन एस ट्रांजिशन में मैंने आपको बताया था कुछ ग्रोथ फैक्टर होंगे और मैप काइनेज पाथवे की पूरी सिग्नलिंग होगी, देन आपका रेटिनोब्लास्टोमा का फॉस्फोराइलेशन होता है। तो वो कौन कौन सी ऐसी सिग्नलिंग होगी, तो cell growth is primarily regulated by growth factor signalling pathway. तो यहाँ पर तीन पाथवे फॉलो कर सकती है सेल। एक तो रेस पाथवे होता है, रेस पाथवे में ट्रांसमिट होता है सिग्नल सेल सरफेस रिसेप्टर से न्यूक्लियस में जाएगा और न्यूक्लियस में जैसे ही जाएगा सेल डिवीजन हो जाएगा। अगर कोई म्यूटेशन है रेस में तो अनकंट्रोल्ड सेल ग्रोथ यहां पर हो सकता है, जिससे कैंसर भी हो सकता है। दूसरा पाथवे जो है जिसको कहा जाता है AMP activated protein kinase pathway, AMPK भी इसको कहा जाता है। ये सेंस करता है एनर्जी को, तो अगेन एनर्जी मतलब कि न्यूट्रिएंट, न्यूट्रिएंट वाला हमने कहाँ देखा था, उस ईस्ट में देखा था हमने जीवन से एस ट्रांजिशन जब हो रहा था, तो यहाँ पर कुछ ऐसा पाथवे होगा जो एनर्जी को सेंस करेगा। एनर्जी लेवल अगर लो है, लो है तो मतलब कि एटीपी कम होगा, at the same time AMP ज्यादा होगा, क्योंकि एटीपी के हाइड्रोलिसिस से ही आपका एडीपी बनता है, देन फर्दर हाइड्रोलिसिस से एएमपी बनता है। तो अगर एनर्जी लो है तो एएमपी हाई होगा और तब जाके ये पाथवे एक्टिवेट होता है और फिर रेगुलेट करेगा एनर्जी बैलेंस के लिए।
एक पाथवे और होता है जिसे टॉर कहा जाता है, that is target of rapamycin pathway. और टॉर जो है इस central regulation of the growth, cell growth and metabolism इसको कहा जाता है। ये integrate signal from nutrient, growth factor and stress यहाँ पर होता है, ठीक। तो ये टोटल तीन पाथवे हैं। इन पाथवे को हम डिटेल में नहीं देखेंगे कि रेस मैप क्या है, ये सारा आप सेल सिग्नलिंग में पढ़ोगे। लेकिन यहाँ आपको जानना जरूरी है कि सेल डिवीजन के टाइम जब भी हम ग्रोथ चेक पॉइंट पाथवे की बात करते हैं तो कौन से तीन पाथवे होते हैं, तो रेस होता है, एएमपीके होता है एंड टॉर पाथवे होता है, ठीक। ये तीनों पाथवे यहाँ पर होते हैं। अब बात आती है कि हमने ओवरव्यू देख लिया चेक पॉइंट का, लेकिन ये चेक पॉइंट कब एक्टिवेट होंगे? कहने का मतलब क्या है कि जब कोई सेल चेक पॉइंट से जाती है, अगर सारी चीजें नॉर्मल हैं तो चेक पॉइंट को एक्टिव करने की कोई जरूरत ही नहीं है। लेकिन अगर ऐसा कुछ हुआ कि भाई कोई डैमेज हो गया, स्पेशली डीएनए में डैमेज्ड है, तब जाके आपके इन चेक पॉइंट्स को एक्टिवेट किया जाएगा। तो ये चेक पॉइंट बेसिकली होते कहाँ हैं, इनका नाम कहाँ से आया है? तो यहाँ पर एटीएम है, एटीआर है, चेक पॉइंट जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है C H K two and one, ये बेसिकली चेक पॉइंट काइनेज होते हैं आपके। इनका नाम क्या है, कोई ऐसे काइनेज है जो इस चेक पॉइंट पे प्रेजेंट है। तो जो वन चेक पॉइंट पे उसका नाम पड़ गया चेक पॉइंट काइनेज वन, और जो सेकंड पे है that is check point kinase second, ठीक। और बाकी ये आपके यहाँ पर फुल फॉर्म लिख दिए गए हैं। अब शुरू कहाँ से होने वाली स्टोरी कि मान के चलिए डीएनए रेप्लिकेशन हो रहा था, तो डीएनए रेप्लिकेशन हो रहा था या होने के बाद देखा कि डबल स्ट्रैंडेड डीएनए ब्रेक हो गया, या रेप्लिकेशन चल रहा था और रेप्लिकेशन ब्लॉक हो गया, स्टॉल्ड रेप्लिकेशन फॉर्क, मतलब रेप्लिकेशन जब चलता है तो आपकी रेप्लिकेशन फॉर्क का फॉर्मेशन होता है, तो वहीं पर क्या हो गया, किसी तरीके का कोई ब्लॉकेज हो गया, ब्लॉक हो गया, डीएनए मिसमैच्ड हो जाए या फिर न्यूक्लियोटाइड डैमेज हो जाए, कुछ भी हो सकता है। तो ये सारे आपके अल्टीमेटली डीएनए डैमेज कहलाएंगे। तो ये चारों के चारों डैमेज या जो डिसरप्ट, डिसरप्ट हुआ है डीएनए में, ये एक कुछ पाथवे एक्टिवेट करते हैं जिनको कहा जाता है एटीएम और एटीआर पाथवे। तो ये एटीएम और एटीआर जो काइंड ऑफ प्रोटीन होते हैं इनको करेगा एक्टिव, जो आगे एक्टिव कर देते हैं आपके काइनेज को, चेक पॉइंट काइनेज को। Then check point kinase ultimately अब तीन चीजें करेंगे। तीन चीजें क्या करेंगे? पहला काम है कि सेल साइकिल ये अरेस्ट नहीं करेंगे। पहला काम क्या है कि अगर माइन्यूट सा डैमेज हो सकता है एक आध दो न्यूक्लियोटाइड का यहां से वहां हुआ है, तो उस केसेस में ये रिपेयर कर देगा।
सीधा क्या हो जाएगा, ऑलरेडी लिखा भी हुआ है कि रिपेयर हो जाएगा। अब रिपेयर हो गया, ठीक है भाई, चलता जा रहा था चलता जा रहा था, बीच में कोई दिक्कत हो गई, हमने उसको रिपेयर कर दिया, पाथवे को नहीं रोका, अब वो चल रहा है। दूसरी चीज क्या होती है कि नहीं भाई दिक्कत थोड़ी सी बड़ी हुई है तो एक काम करिए, मशीन को बंद करिए पहले। तो मशीन को बंद करने के लिए क्या जरूरी है कि साइक्लिन सीडीके कॉम्प्लेक्स को इनएक्टिव करना। तो इनएक्टिव कब होगा, जैसे ये हमने देखा था सीडीसी 25 जो एक फॉस्फेटेज था, फॉस्फेटेज था, और ये कर क्या रहा था, इनहिबिटरी फॉस्फेटेज को इनहिबिट कर रहा था। अगर आपको याद हो ये क्लीव कर रहा था, सीडीसी 25 एक फॉस्फेटेज था जो इनहिबिटरी 14 और 15 पे जो आपके फॉस्फेट थे थ्रियोनिन और टायरोसिन पे, उनको क्लीव कर दे रहा था। तो क्या करेंगे, इसको हम इनहिबिट कर देंगे। जैसे ही हम इस फॉस्फेटेज को इनहिबिट करेंगे तो इनहिबिटरी फॉस्फेट आपके नहीं रिमूव हो पाएंगे, तो ये कॉम्प्लेक्स इनडायरेक्टली कैसे हो जाएगा, इनहिबिट हो जाएगा। और इनहिबिट कैसे होगा, क्योंकि जो आपका वी वन काइनेज है वो कंटिन्यू यहाँ सीडीके के ऊपर देता रहेगा फॉस्फेट। सीडीसी 25 को आपने हटा लिया तो कौन उस फॉस्फेट को रिमूव करे, कोई नहीं कर पाएगा, तो आपका कॉम्प्लेक्स हो जाएगा इनएक्टिव। इनएक्टिव हो जाएगा तो सेल जहां पर भी कॉम्प्लेक्स इनएक्टिव हुआ है उस फेज में जाके रुक जाएगी, क्योंकि सीडीके साइक्लिन नहीं है तो वो आगे नहीं बढ़ पाएगी। और तीसरा काम क्या है, P fifty three. P fifty three basically क्या होता है, पी फिफ्टी थ्री आपका tumour suppressor, tumour suppressor gene होता है, या आप इसको प्रोटीन कहिए, ट्यूमर सप्रेसर प्रोटीन। तो जब आप इसको एक्टिवेट करते हो तो ये सीधा सेल को कहां भेज देता है, एपोप्टोसिस में भेज देगा। और साथ ही साथ पी ट्वेंटी वन का भी एक्टिवेशन कराता है। पी ट्वेंटी वन ये वही वाला है, याद आ रहा है आपको, पी ट्वेंटी वन या फिर ट्वेंटी सेवन, पी ट्वेंटी सेवन या पी फिफ्टी सेवन। और ये क्या कर रहे थे, एस फेज रेगुलेशन में हमने देखा था C D K two and cyclin E and A complex को इनहिबिट करते हैं। तो देखिए तीन पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। तीन क्या क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं कि पहला तो ये है कि ये जो चेक पॉइंट एक्टिवेट हुए हैं तो अगर माइन्यूट सा है तो रिपेयर में चला जाएगा, यहां पर सेल साइकिल को रोका नहीं जाएगा, सीधा सीधा चलते चलते आप रिपेयर कर देंगे।
अगर कोई ऐसी दिक्कत आ गई है कि थोड़ा गड़बड़ है, ज्यादा डैमेज है, तो ज्यादा डैमेज है तो सेल साइकिल को रोका जाएगा और प्रॉपर फिर उसका इलाज किया जाएगा। और तीसरा, अगर बहुत ज्यादा सीवियर डैमेज हो गया, एकदम क्रिटिकल कंडीशन है, तो ऐसी कंडीशन में पी फिफ्टी थ्री को बुलाया जाएगा। पी फिफ्टी थ्री मतलब पापा जी आएंगे और पी फिफ्टी थ्री आएगा तो सीधा एपोप्टोसिस होगी। एपोप्टोसिस मतलब सेल को ही आप बाहर निकालिए, चांसेस ही नहीं है रिपेयर के। तो डीएनए डैमेज जिस तरीके का होगा ये कुछ इस तरीके से पाथवे सामने आते हैं। अब एक एक करके हम एटीएम एटीआर के बारे में थोड़ा सा देखेंगे, ठीक। तो बात क्या आती है, इसी को फ्लो डायग्राम में बताया गया है कि डीएनए डैमेज के कुछ टाइप हो सकते हैं। अब टाइप में आपके कौन-कौन से हो सकते हैं, हो सकता है डबल स्ट्रैंडेड ब्रेक हो। तो अगर डबल स्ट्रैंडेड आप ब्रेक की बात कर सकते हैं तो ये काफी सीवियर डैमेज का फॉर्म होता है और इसमें lead to DNA loss during mitosis, तो ये काफी सीवियर होता है double stranded damage. Single strand की बात करें तो ये आपका रेयर डिफेक्ट होता है, that is more rare defect, कभी कभार होता है और ये कम है। थर्ड टाइप में structure of change in nucleotide और फोर्थ में डीएनए मिसमैच हो जाए। तो इसमें सीवियर आपका डबल स्ट्रैंड वाला है, सिंगल स्ट्रैंड वाले को आप मीडियम कह सकते हैं, और बाकी ये जो होते हैं ये आपके कुछ ऐसे चेंजेस होते हैं जिन्हें आप रिपेयर कर सकते हैं। डैमेज रिस्पॉन्स की बात करें तो मान के चलिए बहुत कम डैमेज हुआ है, माइन्यूट हुआ है, वेरी लेस, तो इसको कई बार पॉलीमरेज पास भी कर देता है, बाईपास कर देगा, क्योंकि डीएनए का जब सिंथेसिस होगा तो पॉलीमरेज एप्सिलॉन और डे-, डेल्टा की जरूरत होगी। तो पॉलीमरेज अगर छोटा मोटा माइन्यूट सा डैमेज है, माइन्यूट सा चेंज है, तो उसको क्या कर देगा, बाईपास कर देगा और सीधा सिंथेसिस करता रहेगा। अगर डैमेज जो है वो एवरेज है, बहुत कम नहीं था भाई, मीडियम टाइप का है, तब जाके एक्टिवेट करा जाएगा रिपेयर पाथवे को, कि बिना रिपेयर करे आपका कंटिन्यू नहीं होगा डीएनए सिंथेसिस। अगर मान के चलिए कि सिवियर फॉर्म है, डीएनए डैमेज का सिवियर फॉर्म है, बहुत ज्यादा डैमेज हुआ है, तो इस कंडीशन में सेल को सीधा एपोप्टोसिस में भेज दिया जाएगा, that is program cell death. तो ये तीन आउटकम हो सकते हैं। बहुत माइन्यूट सा था, वेरी लेस डैमेज, तो सीधा बाईपास कर जाएगा, एवरेज है तो रिपेयर पाथवे, और सिवियर है तो एपोप्टोसिस में जाएगा। अब बात आती है कि इस डैमेज को सेंस कौन करता है। इसको सेंस करते हैं कुछ होमोलोगस प्रोटीन काइनेज। तो जो आपके एटीएम और एटीआर होते हैं ये दोनों काइनेज हैं, और कौन से काइनेज है, होमोलोगस प्रोटीन काइनेज। तो ये सेंस करेंगे। एटीएम डबल स्ट्रैंड ब्रेक को सेंस करता है, एटीआर सिंगल स्ट्रैंड ब्रेक को सेंस करता है। और कुछ आपके अडाप्टर प्रोटीन होते हैं जिनको चेक पॉइंट काइनेज कहा जाता है, check point kinase one and two.
तो ये आपके सेंसर प्रोटीन होते हैं। तो एमसीक्यू में अगर सीधा क्वेश्चन आए कि सेंसर प्रोटीन या डीएनए डैमेज सेंसर प्रोटीन कौन-कौन से हैं, एटीआर, एटीएम, एटीआर आपके होमोलोगस प्रोटीन काइनेज होते हैं। अडाप्टर प्रोटीन में आएगा आपका चेक पॉइंट 1 एंड 2 काइनेज। ठीक, अब इसके बाद हम बात करें डीएनए डैमेज पाथवे की, एटीएम और एटीआर। तो क्या ये दोनों एक तरीके से काम करते हैं या फिर ये कुछ ऐसा है कि भाई इसमें आपका अलग-अलग पाथवे होगा? तो एटीएम अलग है, एटीआर अलग है। एटीएम कैसा है? सिवियर टाइप का था, अगर आपको याद हो। एटीएम किस तरीके के डैमेज को दिखाता है? डबल स्ट्रैंड ब्रेक के लिए। और यहाँ पर आपका सिंगल स्ट्रैंड ब्रेक होगा या फिर रेप्लिकेशन स्ट्रेस होगा, दैट इज रेप्लिकेशन फॉर्क को स्टाल्ड कर दिया जाएगा, ब्लॉक कर दिया जाएगा। तो ये भी आपका काइंड ऑफ डैमेज है, लेकिन इसको आप सिंगल स्ट्रैंड में कंसीडर कर सकते हैं, ये सिवियर डैमेज है, दैट इज डबल स्ट्रैंड। तो सिवियर है तो अलग चीजें एक्टिवेट होंगी, और आपका अगर माइन्यूट, माइन्यूट नहीं कह सकते, एवरेज है तो अलग चीजें एक्टिवेट होने वाली हैं। तो सिवियर मतलब डबल स्ट्रैंड, तो डबल स्ट्रैंड में क्या होना है, पाथवे एटीएम वाला एक्टिवेट किया जाएगा। तो एटीएम आगे चल के चेक पॉइंट 2 को एक्टिवेट करेगा। चेक पॉइंट 2 मतलब कि जी टू फेज की बात हो रही है, क्योंकि चेक पॉइंट 2 वहीं पर था, या जी टू चेक पॉइंट जो था, या आप कह सकते हैं चेक पॉइंट काइनेज सेकेंड को यहाँ पर एक्टिवेट कर दिया जाएगा। अब जैसे ही एक्टिवेट हुआ तो दो आउटकम हो सकते हैं। दो आउटकम क्या होंगे, या तो मशीन को रोकिए या फिर मशीन को मतलब सेल को खत्म कीजिए, क्योंकि बहुत ज्यादा डैमेज है। तो एक दी जाएगी इसको एश्योरिटी, तो एक्टिवेट करा जाएगा सीडीसी 25 को। सीडीसी 25 क्या करेगा, साइक्लिन सीडी के कॉम्प्लेक्स को इनहिबिट कर देगा और सेल साइकिल अरेस्ट हो जाएगी। या दूसरी चीज करी जाएगी कि पी फिफ्टी थ्री को एक्टिव कर दिया जाए, और पी फिफ्टी थ्री जैसे ही एक्टिव होगा तो आगे चल के क्या हो जाएगा, एपोप्टोसिस हो जाएगा, दैट इज एपोप्टोसिस। तो जब भी आप एटीएम पाथवे की बात करेंगे तो इसके दो आउटकम होते हैं। एटीएम पाथवे में या तो एपोप्टोसिस या तो सेल साइकिल को रोकिए। तो एपोप्टोसिस कैसे, जब आप पी फिफ्टी थ्री को एक्टिवेट करेंगे और अगर सेल साइकिल को रोकना है मतलब सीडीसी ट्वेंटी फाइव ए को इनहिबिट कर दीजिए। दूसरी कंडीशन आ रही है आपकी एटीआर पाथवे की, तो एटीआर में सेल को एपोप्टोसिस में नहीं भेजा जाएगा, ये बात माइंड में रखिएगा हमेशा। जब भी एटीआर की बात करें ये एवरेज स्ट्रेस है, एवरेज अगर है तो इसको रिपेयर में हमेशा भेजा जाएगा, इसमें एपोप्टोसिस नहीं होगी। तो होता क्या है कि यहाँ पर चेक पॉइंट ए को एक्टिवेट किया जाएगा, चेक पॉइंट काइनेज 1 एक्टिवेट होगा, जिसके टोटल 4 आउटकम हो सकते हैं। क्या 4 आउटकम, कि ये सीडीसी ट्वेंटी फाइव ए को इनहिबिट कर दे, सीडीसी ट्वेंटी फाइव सी को इनहिबिट कर दे। तो सीडीसी जब भी इनहिबिट होगा सी डी सी ट्वेंटी फाइव, अब चाहे आप ए की बात कर लें या तो फिर आप सी की बात कर लें, अगर आप इसको इनहिबिट कर रहे हैं तो रेगुलेटर कॉम्प्लेक्स इनहिबिट हो जाते हैं। और रेगुलेटर कॉम्प्लेक्स आपके क्या हैं? रेगुलेटर कॉम्प्लेक्स जिसमें आएगा आपका साइक्लिन प्लस सीडीके, तो ये आपके इनहिबिट हो जाएंगे। ठीक, दूसरा ये क्या करेगा, एक्टिवेट करेगा अरोरा काइनेज को। तो अरोरा काइनेज ए और बी का क्या काम है, फॉस्फोराइलेट कराना। तो जब ये फॉस्फोराइलेट कराते हैं तो आपको याद है वो अटैचमेंट स्पिंडल फाइबर असेंबली में हमने इनका काम देखा था, लेकिन ऑल्दो इस, ये वहां पर काम, यहाँ पे तो ये बात हो रही है आपके जैसे डीएनए डैमेज की बात करें तो ये सिंथेसिस फेज और जी टू या जी वन फेज में, क्योंकि जी वन फेज में भी डीएनए डैमेज की पॉसिबिलिटी है एस फेज में और जी टू में भी है। लेकिन जो अरोरा काइनेज है, यहाँ पर अरोरा काइनेज ए और बी प्रेजेंट होंगे जो फॉस्फोराइलेशन कराएंगे। जब ये फॉस्फोराइलेशन कराते हैं तो यहां पर क्या हो जाता है कि अगेन इनहिबिट हो जाएगा। इनहिबिट क्या हो जाएगा, सिंथेसिस वगैरह या जो स्पिंडल फाइबर जो असेंबली शुरू हो जाती है, क्योंकि अगर आपको याद हो जी टू में पूरा डुप्लीकेशन की बात करी गई थी सेंट्रियोल की, तो उन सारे एस्पेक्ट्स को ये इनहिबिट कर देगा। तो ये इनहिबिट करेगा आपके कंपोनेंट्स को, सेल साइकिल कंपोनेंट को, और जैसे ही ये इनहिबिट करेगा तो आगे चल के आपकी सेल साइकिल कंप्लीट नहीं हो पाएगी। तो अरोरा काइनेज को भी यहाँ एक्टिवेट किया जाता है। पोलो लाइक काइनेज, तो ये आगे चल के स्पिंडल फाइबर असेंबली नहीं होने देंगे। तो वही बात यहाँ पर लिखी गई है। तो कंपोनेंट जैसे जो आपके बन रहे थे, ट्यूब्यूलिन थे, सेंट्रियोल साइकिल थी, उनको कुछ इनहिबिट करा देगा, जिससे क्या होगा, स्पिंडल फाइबर असेंबली आगे चल के नहीं हो पाएगी। तो यहां पर सारी चीजों को इनहिबिट ही किया जा रहा है, यहां सेल डेथ की बात नहीं होती। तो डबल स्ट्रैंड में सेल साइकिल को रोका जाएगा, लेकिन मेजोरिटी में एपोप्टोसिस ही परफॉर्म होगी और यहां पर पूरा ये रिपेयर पाथवे के थ्रू काम किया जाएगा। तो जरा ये पाथवे देख लीजिए, वो तो हमने एक्सपेक्टेड आउटकम देख ही लिए एटीआर वाले, लेकिन एटीएम में केवल और केवल हमने इतना देखा कि पी फिफ्टी थ्री एक्टिवेट होगा। पी फिफ्टी थ्री एक्टिवेट होके आगे चल के क्या करता है, जरा इसको भी समझने की कोशिश कीजिए।
तो P53 apoptosis कराता है, लेकिन साथ ही साथ मैंने एक चीज और बताई कि ये क्या करता है, ये आपकी सेल साइकिल को भी अरेस्ट कर सकता है। कैसे, जरा देखिएगा। मान के चलिए डीएनए में डबल स्ट्रैंड ब्रेक हुआ, तो एटीएम एटीआर काइनेज का एक्टिवेशन हुआ और ये चेक पॉइंट के बारे में हो, होगा आपका एक्टिवेशन। तो P53 के कॉन्टेक्स्ट में हम अब आगे चल के हम ये पूरी साइकिल पढ़ रहे हैं। तो P53 को इनिशियली इनहिबिट करके रखता है। ये P53 अभी कैसा है आपका, इनएक्टिव है। P53 inactive इसीलिए है क्योंकि यहाँ पर एक प्रोटीन होता है जिसे MDM2 कहा जाता है। ये जो मैडम टू है ये P53 को बाइंड करके रखती हैं, और जब तक P53 के पास या पापा मम्मी जैसा कंसेप्ट, पी पापा और MDM2 आपकी मम्मी के जैसी हैं, तो जब तक पापा मम्मी के साथ रहते हैं तो इनहिबिट से रहते हैं, ज्यादा कुछ कर नहीं पाते। लेकिन जैसे ही आप MDM2 के लिए बाहर कर देंगे ना, तब इनका असली रूप आपको देखने को मिलेगा कि ये कितने डेंजरस हैं, ये पूरी की पूरी सेल साइकिल को रोक सकते हैं। तो अभी जब MDM2 है P53 के साथ, तो P53 का यूबीक्यूटिनेशन हो जाएगा और P53 का डिग्रेडेशन करा दिया जाता है। तो P53 कैसा होगा, इनएक्टिव होगा, आगे चल के इसका डिग्रेडेशन हो जाएगा। और डिग्रेडेशन कैसे होगा, यूबीक्यूटिन का टैग लगा के इसको कर दिया जा रहा है डिग्रेड। लेकिन भाई कोई डैमेज आ गया, अब जरूरी है P53 को एक्टिव करना, तो सबसे पहले MDM को हटाया जाएगा कि चलिए अब आप हटिए, तो MDM2 को रिलीज कर दिया जाएगा। अब जैसे ही MDM2 आपका रिलीज होगा तब पूरा P53 फॉस्फोराइलेट हो जाएगा और हो गया है स्टेबल। जब ये फॉस्फोराइलेट हो गया, स्टेबल हो गया, मतलब एक्टिव हो गया, और एक्टिव होने के बाद ये डीएनए के पास जाके जो P21 जीन है उसके साथ बाइंड करेगा। बाइंड करने के बाद पूरा ट्रांसक्रिप्शन होगा, ट्रांसलेशन होगा, तो P21 बनेगा। और P21 क्या है, काइंड ऑफ इनहिबिटरी प्रोटीन है जिसको CDK इनहिबिटर प्रोटीन कहा जाता है, cyclin dependent kinase inhibitor protein. तो ये जो इनहिबिटर प्रोटीन है ये क्या करेगा, कॉम्प्लेक्स से बाइंड करेगा। ये जो एक्टिव कॉम्प्लेक्स है जैसे ही उसके साथ बाइंड करेगा तो इनएक्टिव कर देगा कॉम्प्लेक्स इसको। तो कुछ इस तरीके से आपका P53 P21 प्रोटीन को सिंथेसाइज कराता है और P21 जाके रेगुलेटरी कॉम्प्लेक्स को इनहिबिट कर देता है।
ठीक, तो ये भाई वही पी फिफ्टी थ्री से रिलेटेड इनहिबिशन पाथवे है। अब यहाँ पर जो आपको समझाया गया है इतना ही हमें पढ़ना है एटीएम एटीआर को। अब जब ये जो रिपेयर कुछ पाथवेज होते हैं, न्यूक्लियोटाइड एक्साइजन रिपेयर कहलाता है, ये आप डीएनए रिपेयर मतलब यूनिट थ्री में पढ़ेंगे। तो यहाँ पे बस आपको एटीएम एटीआर के बारे में जानना था जो मैंने आपको बता दिया। और ये कंपैरिजन के फॉर्म में पूरा कुछ लिखा हुआ है कि फुल फॉर्म क्या है, कहाँ पे जैसे ATM double strand ATR single strand damage के टाइम एक्टिवेट होगा। फिर एक्टिवेशन मैकेनिज्म कि भाई रिक्रूटमेंट कैसे होता है, तो एक कॉम्प्लेक्स होता है एम आर एन कॉम्प्लेक्स, जिसमें कुछ इस तरीके के प्रोटीन आते हैं, उनके थ्रू रिक्रूटमेंट होगा एटीएम प्रोटीन का, एटीआर का। फिर मेन फंक्शन क्या है डबल स्ट्रैंड में, सेल साइकिल अरेस्ट करेगा, एपोप्टोसिस। यहाँ रिपेयर की बात होगी, यहाँ एपोप्टोसिस नहीं होता। की पॉइंट्स की बात करें, काइनेसिस की बात करें, तो यहाँ पर चेक पॉइंट काइनेज टू होता है, पी फिफ्टी थ्री होता है, यहाँ पर चेक पॉइंट वन होगा, यहाँ भी पी फिफ्टी थ्री होगा। फिर इसके बाद अगर आप ट्रांजिशन की बात करें कि कहाँ पे एटीएम पाथवे हेल्टिंग कराएगा, कहाँ एटीआर, तो ये maximum G one S transition G to M में, और ये आपका एस और जी टू एम के लिए होता है। कैंसर की अगर हम बात करें, रोल इन कैंसर, तो ट्यूमर सप्रेशन के लिए होता है, जीनोमिक स्टेबिलिटी, और अगेन एटीआर भी आपका उसी में जाएगा। एसोसिएटेड डिसऑर्डर्स की बात करें तो आपके कुछ डिसऑर्डर्स होते हैं, टैक्सिया और साथ ही साथ सिकल सिंड्रोम। तो ये कंपैरिजन के फॉर्म में पूरा Vedemy कैप्सूल में लिखा हुआ है। ठीक, अब ये भी आपकी काफी इनरिच्ड स्लाइड है जिसमें हर एक स्टेज पे, हर एक स्टेज मतलब कि जैसे एक एम फेज चेक पॉइंट में हमने देखा तो एम फेज में कैसे आपका इनहिबिशन होगा, कुछ हमने जी वन फेज में हेल्टिंग देखी थी और फिर आपका जी टू फेज में देखा था। तो हर एक फेज में साइक्लिन सी डी केस है। तो ये बहुत अच्छा डायग्राम है, अगर आप इसको समझने की कोशिश करिए तो आपको ये चीज अच्छे समझ में आएगी। जैसे जब भी हम बात करें, मान के चलिए आप एम फेज की बात कर रहे हैं, आप जी वन फेज की बात कर रहे हैं, जी टू की बात कर रहे हैं, तो जी वन की बात करें, जी टू की बात करें, तो डीएनए डैमेज मतलब कि आपका अल्टीमेटली डीएनए से रिलेटेड ही पाथवे होगा। तो डीएनए डैमेज हो सकता है जी वन में भी हो, सिंथेसिस के टाइम भी हो, आफ्टर सिंथेसिस मतलब जी टू फेज में जब चेक पॉइंट हुआ तो भी वहां पर डैमेज हो, और आगे चल के जब आप एम फेज में स्पिंडल और काइनेटोकोर क्रोमोसोम की बात कर रहे हैं तो भाई असेंबली डिसऑर्डर किसी तरीके का हो जाए। तो हर जगह डीएनए की ही बात कर रहे हैं। ठीक, तो हो सकता है ये जो एटीएम और एटीआर पाथवे हो, ये हर स्टेज मतलब कि आपकी जो एम फेज है वहां पर भी इनहिबिट करेगा, जी में भी करेगा और एस में भी करेगा। ये तो अब कॉमन हो गया।
तो हर जगह इसके दो ही आउटकम होंगे। दो आउटकम क्या, एक तो ये C D C twenty five को एक्टिव कर दे और दूसरा आउटकम होगा वो पी फिफ्टी थ्री वाला। दो ही आउटकम होंगे इन पाथवे के। कौन कौन से, या तो C D C twenty five आपका इनहिबिट हो जाए, not activate, C D C twenty five inhibit हो जाए और पी फिफ्टी थ्री। तो ये वो ही पाथवे लिखे हुए हैं, लेकिन एक कनेक्टिविटी के साथ लिखा हुआ है। कैसे कि मान के चलिए डीएनए रेप्लिकेशन जब ऑन गोइंग था और किसी तरीके का कोई मिसमैच हुआ, एवरेज है तो एटीआर एक्टिवेट होगा। एटीआर एक्टिवेट हुआ तो चेक पॉइंट वन, और चेक पॉइंट वन है तो किसको एक्टिवेट करा जाएगा, इनहिबिट करा जाएगा C D C twenty five C के लिए। सेल साइकिल अरेस्ट हो गई एम फेज में। फिर मान के चलिए अगर डैमेज थोड़ा सा ज्यादा है तो एटीएम को, पाथवे को इनहिबिट किया जाएगा। दो तरीके के आउटकम बन सकते हैं, C D C twenty five inhibit हो जाए या पी फिफ्टी थ्री। तो पी फिफ्टी थ्री आगे चल के क्या करेगा, पी ट्वेंटी बना देगा और पी ट्वेंटी वन फिर से इस माइटोटिक सी डी के को इनहिबिट कर देगा। अगर आप जी वन फेज में आए तो भाई हो सकता है यहाँ भी कोई डीएनए डैमेज हो गया हो, तो एटीएम एंड एटीआर फिर से P fifty three, P twenty one cyclin C D K inhibit. DNA damage फिर से अगर आप देखेंगे यहां पर तो ATM, ATR, P fifty three, P twenty one फिर से एस फेज में डैमेज हुआ है तो सीडी के साइक्लिन इनहिबिट। दूसरा आउटकम हो सकता है कि इनहिबिट कर दे सीडीसी ट्वेंटी फाइव के लिए। रेप्लिकेशन स्ट्रेस की बात करें, एटीआर एक्टिवेट होगा चेक पॉइंट वन जो इनहिबिट कर देगा सीडीसी ट्वेंटी फाइव के लिए, फिर आपके एस फेज के सीडी के cyclin inhibit. Check point one एक चीज ये भी कर सकता है कि रेप्लिकेशन को हेल्प कर दे तो लेटर रेप्लिकेशन या लेट रेप्लिकेशन। तो पॉसिबल आउटकम आपके वो ही बनने वाले हैं। अब यहां पर अगर जोड़ दिया जाए कि सिवियर डैमेज है तो पी फिफ्टी थ्री के दो आउटकम, एक तो आपका पी ट्वेंटी वन और साथ ही साथ या तो अल्टीमेटली एपोप्टोसिस में चला जाएगा, दैट इज एक्टिवेट कर देगा प्रोग्राम सेल डेथ के लिए। तो ये सारे पाथवे जो हैं ये आप कैंसर बायोलॉजी एपोप्टोसिस जब आएगी तब उसमें भी पढ़ेंगे, ठीक। तो समझ गए, कहीं पर भी डैमेज हो, चाहे जी वन में हो, चाहे एस में हो, चाहे जी टू में हो, एम फेज में अगर आपको इनहिबिट करना है, हर एक जगह अगर डीएनए में कोई डैमेज हुआ है तो बस इतना देखा जाएगा कि ज्यादा है कि कम है। कम है एटीआर आएगा, ज्यादा है एटीएम आएगा, और आउटकम मैंने आपको दिखा दिया। फिर थर्ड जो है उसको कहा जाता है स्पिंडल चेक पॉइंट। तो स्पिंडल चेक पॉइंट बड़ा सिंपल है, यहाँ पर केवल और केवल एक चीज देखी जाती है कि क्रोमोसोम में जो काइनेटोकोर है और स्पिंडल फाइबर उनका प्रॉपर अटैचमेंट हुआ है या नहीं है। अगर इम्प्रॉपर अटैचमेंट है तो क्या किया जाएगा। अच्छा मुझे एक बात बताइए, कि जैसे ये मैं आपसे बस आप इतना पढ़ चुके हैं इसीलिए पूछती हूँ कि जब भी हम बात करते हैं कि स्पिंडल फाइबर का प्रॉपर अटैचमेंट नहीं हुआ है काइनेटोकोर से और आपसे कहा जाए कि आपको क्रोमोसोम सेपरेशन नहीं होने देना है क्योंकि अटैचमेंट प्रॉपर नहीं है, तो आप कौन से प्रोटीन को एक्टिव करोगे या कौन से प्रोटीन को इनएक्टिव करोगे? क्वेश्चन है, अगर अटैचमेंट प्रॉपर नहीं है तो अल्टीमेटली आप ऐसा क्या करेंगे कि सेपरेशन रुक जाए? जी नहीं, कैंसर biology मैं नहीं पढ़ाऊंगी, कैंसर biology आपको सोनक सर पढ़ाएंगे, वो यूनिट फोर पूरा आपको पढ़ाएंगे, तो सिग्नलिंग भी सर ही पढ़ाएंगे और कैंसर सर पढ़ाएंगे, अपोप्टोसिस वगैरह सब कुछ सर पढ़ाएंगे। अब देखिए कुछ कह रहे हैं कि कोहेजिन को एक्टिवेट कर सकते हैं, सेक्यूरिन एक्टिव करके रखेंगे। हाँ, ये आंसर बहुत क्लोजेस्ट है जिससे सेपरेज रिलीज ना हो, तो ये अभी तक का सबसे क्लोज आंसर मिला है। लेकिन सेक्यूरिन और सेपरेज भी तो किसी की एक्टिविटी पे एक्टिव हो रहे थे ना। अगर आपको सेपरेज को फ्री करना है तो सेक्यूरिन को डिग्रेड कर रहे थे, और सेक्यूरिन के डिग्रेडेशन के लिए क्या जरूरी था? एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स। स्नेहा है जो बता पाई है कि आप इस पे काम करोगे, दैट इज एपीसी पे। अगर आप एपीसी को इनएक्टिव कर दोगे तो आगे चल के ना ये सेक्यूरिन को डिग्रेड करेगा, सेक्यूरिन अगर डिग्रेड नहीं होगा तो सेपरेज फ्री नहीं होगा, अगर सेपरेज फ्री नहीं होगा तो कुछ क्लीवेज नहीं होगा और आपके क्रोमेटिड जो है उनमें सेपरेशन नहीं होगा। तो हम ये चीज ही करेंगे क्योंकि ये वैसा सा है कि जो सबसे ज्यादा मैन है उसी को पकड़ के रखिए। आप छोटे मोटे बच्चों को पकड़ के रखोगे तो कोई मतलब नहीं हो सकता है उनको कहीं से कोई फेवरेबल कंडीशन मिल जाए, जाके कट कर दें, सेपरेशन हो जाए। तो आपको एक जो मेन कंपोनेंट होता है जो उस पूरी स्पिंडल फाइबर की असेंबली और साथ ही साथ सेपरेशन को रेगुलेट कर रहा है, स्पेशली रेगुलेट कर रहा है सेपरेशन को, तो उसको आपको इनएक्टिव करना होगा। इसीलिए हम यहाँ पे इनएक्टिव करेंगे एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स एपीसी के लिए। तो एपीसी भी इतनी आसानी से इनएक्टिव नहीं होगा भाई। एपीसी तो तब इनएक्टिव होगा जब इस पर फॉस्फोराइलेशन कराया जाए। अगर कल की क्लास का थोड़ा सा याद आ रहा हो तो जब भी हम क्रोमोसोम सेपरेशन की बात करते हैं तो A P C plus C D C twenty, जब ये दोनों आपस में एक साथ होंगे तब जाके ये एक्टिव होगा। ऐसा कॉम्प्लेक्स कैसा होता है? एक्टिव होता है।
और अगर आपको इसको इनएक्टिव करना है तो करना क्या है, सी डी सी ट्वेंटी पर फॉस्फोराइलेशन करा दीजिए। तो जैसे ही आप इसको फॉस्फोराइलेट कर दोगे तो ये भाग जाएगा। पी ट्वेंटी जैसे ही भागेगा तो अब बचा हुआ है केवल एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स, जो अकेले किसी काम का नहीं है। तो ऐसा कुछ अगर करेंगे तो ये हो सकता है कि सेपरेशन ना हो। तो बस वैसी ही चीजें हमें देखनी है कि कैसे क्या काम चलता है। तो जैसे मान के चलिए ये आपका नॉर्मल स्टेज है, अगर प्रॉपर अच्छे से अटैचमेंट हुआ है तो क्या करेंगे, एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स को एक्टिव कर देंगे। एक्टिव करने के लिए सी डी सी ट्वेंटी चाहिए जो उसके साथ बंधा हुआ हो। जैसे ही एक्टिव होगा तो ये क्या है, यूबीक्यूटिन लाइगेज है। तो अगर ये लाइगेज है तो इसका काम क्या होगा, यूबीक्यूटिन का टैग ऐड कर देना। तो टैग किस किस पे ऐड कर रहा है, एक तो साइक्लिन बी पे और सेक्यूरिन पे। तो सेक्यूरिन पे भी टैग ऐड कर दिया और यहाँ पर साइक्लिन बी पे। जैसे ही टैग ऐड हो चुका है तो लॉन्ग टैग ऐड होने की वजह से प्रोटियोसोमल डिग्रेडेशन हो जाएगा। किस किस का, एक तो साइक्लिन बी का, at the same time securin का। जैसे ही सेक्यूरिन डिग्रेड होगा तो एक्टिव हो रहा था आपका एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स, जो आगे चल के एनाफेज प्रमोटिंग सेपरेज एक्टिव हो रहा था, जो आगे चल के क्या करेगा, क्लीव कर देगा कोहेसिन को। और किस कोहेसिन को, जो कि आपकी सेंट्रोमियर पे प्रेजेंट थी यहाँ पर। तो ये पूरा पाथवे कल हमने डिटेल में देखा था और सेपरेशन हो चुका है सिस्टर क्रोमेटिड का, ये हमने कल पढ़ लिया था। लेकिन किसी वजह से ऐसा हुआ कि अनअटैच्ड रह गई काइनेटोकोर से, जो स्पिंडल फाइबर असेंबली है, जो स्पिंडल फाइबर असेंबली है वो कैसी रह गई है, अनअटैच्ड हो गई है काइनेटोकोर से। तो ऐसी कंडीशन में क्या किया जाए, ऐसी कंडीशन में आपको सेपरेशन को रोकना है। सेपरेशन को रोकना है तो एपीसी के लिए आपको कर देना है क्या, इनएक्टिव। तो बस उसी इनएक्टिव को हमें इस स्पिंडल चेक पॉइंट्स में पढ़ना रहता है। तो इसमें एक कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन होता है जिसे एमसीसी मतलब कि माइटोटिक चेक पॉइंट कॉम्प्लेक्स कहा जाता है। इसमें टोटल फोर प्रोटीन होते हैं, BUB R one, BUB three, MED two and C D C twenty. Total four यहाँ पर प्रोटीन होंगे और इन सब का ये फुल फॉर्म मैंने यहाँ पे लिख दिया है, अगर आप जानना चाहें तो। तो ये एक कॉम्प्लेक्स एमसीसी बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक कॉम्प्लेक्स आएगा और सीधा एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स को क्या कर देगा, इनहिबिट कर देगा। और इसी से हमारा पूरा स्पिंडल चेक पॉइंट में काम किया जाता है। तो अगर आप यहाँ पर देखते हैं इसको मैं इरेज कर देती हूँ ये, और यहाँ पर अगर आप देखें तो क्या दिया गया है, वही पॉइंट्स है कि अगर काइनेटोकोर अनअटैच्ड है, प्रॉपर अटैचमेंट नहीं हुआ है, तो फॉर्मेशन होगा एमसीसी का। एमसीसी में चार प्रोटीन होते हैं, सीडीसी ट्वेंटी एक्टिविटी को ब्लॉक कर देते हैं दो प्रोटीन, एक तो मेड है एंड बब प्रोटीन है, और formation of the MCC result inhibition of the. तो आपको अल्टीमेटली करना क्या है कि सीडीसी ट्वेंटी को इनहिबिट करना है, और सीडीसी ट्वेंटी इनहिबिशन के लिए जरूरी है मेड एंड बब, तो दोनों मिलके सीडीसी ट्वेंटी को कर देंगे इनहिबिट, तो एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स इनहिबिट होगा। जैसे इनहिबिट होगा तो आगे चल के सेपरेज फ्री ही नहीं हो पाएगा और ना ही सेपरेशन होगा। तो ये आपका पूरा एक ओवरव्यू है कि हमें कौन-कौन से प्रोटीन का इस्तेमाल करना है, एमसीसी क्या है, उसमें क्या-क्या आएगा। कुछ इस तरीके से आपका ये पूरा पाथवे बनता है स्पिंडल चेक पॉइंट्स का। तो अगर करेक्ट है तो भाई कोई दिक्कत नहीं है, जब सब चीजें करेक्ट थी तो हमें कुछ नहीं करना है, आराम से सेपरेशन हो जाता है। लेकिन जब अनअटैच्ड होता है काइनेटोकोर, कोई दिक्कत आ गई, तो यहाँ पर आउटर काइनेटोकोर के पास एक प्रोटीन होता है जिसको कहा जाता है के एन एल वन, ये एक्स्ट्रा प्रोटीन है। तो के एल एन वन कहाँ आउटर काइनेटोकोर पे यहाँ पे प्रेजेंट होता है। तो के एन, के एन एल वन अगर डीफॉस्फोराइलेट है तो कोई स्टोरी नहीं होगी, लेकिन अगर जैसे ही फॉस्फोराइलेशन हो गया, क्योंकि जैसे अरोरा काइनेज था, अगर आपको याद हो कि जैसे ही आप स्ट्रेच कर दे रहे थे, प्रॉपर अटैचमेंट था, तो अरोरा काइनेज फॉस्फोराइलेट नहीं कर पा रहा था 80 के लिए, एनडीसी प्रोटीन 80 के लिए आपका फॉस्फोराइलेट नहीं कर पा रहा था, तो डीफॉस्फोराइलेशन था, मतलब कि बढ़िया अच्छे से चीजें चल रही थी। लेकिन जैसे ही लूज हुआ था तो अरोरा काइनेज फॉस्फोराइलेशन को शो कर रहा था, तो मतलब कैसा था कि अटैचमेंट प्रॉपर नहीं हुआ था। तो वैसे ही यहाँ पर भी फॉस्फोराइलेशन हो रहा है, मतलब कि क्या है, टेंशन कम है, मतलब कि अटैचमेंट प्रॉपर नहीं हुआ है, तो फॉस्फोराइलेशन कराना है। तो जो प्रोटीन है के एन एल वन आउटर काइनेटोकोर पे प्रेजेंट है, इसको एक काइनेज होता है जो फॉस्फोराइलेट करता है और वो काइनेज कहलाता है एम पी एस वन काइनेज, जो फॉस्फोराइलेट कर देगा इस प्रोटीन को। अब जैसे ही आपका ये प्रोटीन के एन एल वन फॉस्फोराइलेट होगा तो अब ये रिक्रूट करेगा एमसीसी के लिए, क्योंकि एमसीसी का ही रिक्रूटमेंट ज्यादा जरूरी है। तो पहले स्टेप में क्या होगा, फॉस्फोराइलेशन होगा। तो फॉस्फोराइलेशन, और फॉस्फोराइलेशन भी कौन करने वाला है, फॉस्फोराइलेशन भी आपका M P S one kinase, क्योंकि काइनेज है तो फॉस्फोराइलेशन करा देगा किसका, के एन एल वन का। जैसे ही आपका फॉस्फोराइलेशन हो गया, अभी इस फॉस्फेटेज को भूल जाइए, ठीक है, इसको अभी भूल जाइए, इसका अभी बाद में मैं बताऊंगी कि क्यों ये यहाँ लिखा हुआ है। काइनेज ने फॉस्फोराइलेशन करा दिया, जैसे ही आपका C N, C N L one active हो गया तो ये फिर दूसरा काम क्या है कि रिक्रूट करना है। तो यहां पर क्या होगा, रिक्रूटमेंट होगा, और रिक्रूटमेंट किसका होना है, एम सी सी का। तो बस एमसीसी क्या है, इसमें टोटल फोर प्रोटीन बनने वाले हैं। तो फोर प्रोटीन आपस में, जिसमें बब वन है, बब थ्री है और मेड होता है, तो ये सारे, और सीडीसी ट्वेंटी भी होता है, तो इन सबको फिर रिक्रूट किया जाएगा। तो रिक्रूट जैसे ही ये आएंगे तो एक्टिव एक कॉम्प्लेक्स बनेगा एमसीसी कंपोनेंट, जिसमें टोटल आपके फोर प्रोटीन्स होंगे। सीडीसी ट्वेंटी की एक्टिविटी को ब्लॉक किया जाएगा मेड के थ्रू और बब के थ्रू, और फिर इस तरीके से आपका कॉम्प्लेक्स इनएक्टिव होगा और मेटाफेज में पूरी की पूरी असेंबली को अरेस्ट कर दिया जाएगा। तो बस यही पाथवे आपके काम का है। यहाँ पर बस आपका लिखा हुआ है कि फॉस्फोराइलेशन रिक्रूटमेंट होगा, आगे चल के आपका ये एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स, ये कुछ मिले, पूरा आपका कॉम्प्लेक्स बन जाता है, दैट इज एमसीसी कॉम्प्लेक्स। तो ये एमसीसी कॉम्प्लेक्स के बारे में लिखा हुआ है और यहाँ पर आपका पूरा पाथवे लिखा है। वहीं पर अगर प्रॉपर अटैचमेंट है तब कहानी आएगी फॉस्फेटेज की। तो ये जो मैंने बात कही थी कि ये जो फॉस्फेटेज लिखा हुआ है, तो देखिए काइनेज का तो काम ही है फॉस्फोराइलेशन कराना, लेकिन जब प्रॉपर असेंबली हो गई है तो फॉस्फोराइलेशन नहीं होगा, क्योंकि प्रॉपर ये टाइट हो जाते हैं, टाइट हो जाते हैं तो दूर हो जाते हैं। तो M P S kinase one K N L को फॉस्फोराइलेट नहीं करेगा, at the same time protein phosphatase one phosphorylation को खत्म करेगा, दैट इज डीफॉस्फोराइलेशन। तो जब असेंबली करेक्ट है तो फॉस्फेटेज आएगा, फॉस्फेटेज आएगा तो डीफॉस्फोराइलेट करेगा के एन एल वन के लिए, और के एन वन ही तो आपका हीरो है, के एन एल ही हीरो है। अगर के एन एल को आप हटा दें, डीफॉस्फोराइलेट कर दें, तो रिक्रूटमेंट ही नहीं होगा एमसीसी का। जब कॉम्प्लेक्स ही रिक्रूट नहीं होगा, डिसअसेंबली हो जाएगी, तो डिसअसेंबली होगी तो इनएक्टिव हो जाएंगे बब और मेट। जब दोनों इनएक्टिव हो जाएंगे तो सी डी सी ट्वेंटी आपका कैसे हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा। इसकी एक्टिविटी को कोई ब्लॉक करने वाला नहीं है, तो एपीसी एक्टिव होगा और सेग्रीगेशन हो जाएगा। तो बस ये आपकी कहानी है।
तो बस इन प्रोटीन्स को ही आपको याद रखना है और इनको याद करना भी बहुत मुश्किल नहीं है। शुरू कहानी होनी है, एक लड़का है, अगर आप इसे स्टोरी के फॉर्म में पढ़ें जिसका नाम आप रख सकते हैं कुणाल, क्योंकि के एन एल है तो कुणाल नाम कुछ अच्छा है, ठीक है। तो ये कोई लड़का है और ये आपकी पूरी स्टोरी का हीरो है। अब हीरो है तो इसके कुछ दोस्त हैं। दोस्त कौन कौन से हैं? एमपीएस वन काइनेज जो इसका सबसे अच्छा फ्रेंड है। सबसे अच्छा फ्रेंड क्यों है? क्योंकि इसको फॉस्फोराइलेट कर रहा है, इसको मोर एक्टिव कर रहा है, ठीक है। तो ये दोनों अच्छे दोस्त हैं, लेकिन मेन हीरो आपका कुणाल था, के एन एल। फिर इसके बाद एमपीएस एक दूसरा इसका दोस्त है जो फॉस्फोराइलेट कर रहा है। तो जैसे ही ये मोर एक्टिव हुआ तो ये एक बहुत बड़ी मशीन एमसीसी को उठा सकता है। तो एमसीसी में आपको फोर कंपोनेंट मिलेंगे, बब, मेड एंड सीडीसी ट्वेंटी। बब दो फॉर्म में होगा, आर वन होगा एंड थ्री फॉर्म में होता है। बस जैसे ही आपकी असेंबली थी तो उसको इसने उठा दिया, रिक्रूट कर दिया। और उसके बाद एक और कहानी यहाँ पर जुड़ती है सीडीसी ट्वेंटी एक्टिविटी ब्लॉक करने की, जिसका काम करता है बब और मेड। ये दोनों कलेक्टिवली सीडीसी को, सीडीसी ट्वेंटी को इनएक्टिव करते हैं। यहाँ पर अगर आप आएंगे तो जो कुणाल आपका हीरो था, अब हीरो है तो एक विलेन जरूर होगा। इसके पास एक विलेन होता है जो कि आपका फॉस्फेटेज है, पीपी वन, प्रोटीन फॉस्फेटेज वन, जो डीफॉस्फोराइलेट करा देगा। डीफॉस्फोराइलेट करा देगा तो सारा का सारा अपोजिट हो जाएगा, ठीक। तो मैं ज्यादा नाम इसीलिए इस्तेमाल नहीं करती, अब कुणाल पता चले आपको कुणाल याद रहा है और बाद में के एन एल को भूल चुके हैं। तो एनालॉजी में हाँ ये दिक्कत हो जाती है कि बस नाम, तो कोशिश ये कर सकते हैं कि जो फ्रेंड है उसका नाम रख दीजिए के एन एल और दूसरे दोस्त का नाम रख दीजिए एम पी एस। तो के एन एल एम पी एस काफी अच्छे दोस्त हैं, क्योंकि एम पी एस क्या दे रहा है, पैसा दे रहा है, पैसा फॉस्फोराइलेट कर रहा है। जैसे ही के एन एल के पास फॉस्फोराइलेशन आया, पैसा आया, तो ऑटोमेटिक और ज्यादा एक्टिव हो जाएगा, है ना। अब देखिए जरा एनिमी का नाम देखिए, फॉस्फेटेज की जगह क्या नाम आया है। तो भाई जिसको जो रखना है, लेकिन ऐसा ना करें कि उसके बाद फिर कुणाल कह रहे हैं, कुछ कह रहे हैं, कुछ कह रहे हैं, ऐसा नहीं करना है ना। तो समझ में आया पाथवे, बिल्कुल सिंपल है। फॉस्फोराइलेशन मतलब एक्टिव हो जाएगा, एक्टिव होगा एमसीसी तो ऑटोमेटिक एपीसी इनएक्टिव होगा। डीफॉस्फोराइलेशन होगा तो एक्टिविटी नहीं होगी, एक्टिविटी नहीं होगी तो एनाफिस प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स प्रॉपर एक्टिव होगा।
तो इंपॉर्टेंट है, इससे सीधे सीधे भी क्वेश्चन आते हैं। तो वो ही कहानी यहाँ पर लिखी हुई है कि जब भी हम बात करें प्रिवेंशन की तो पाथवे जो है वो प्रिवेंट कर देता है। ये जो आपका spindle assembly check point pathway अगर एक्टिव हुआ है तो ये प्रिवेंट कर देगा एनाफेज में जाने के लिए सेल को। काइनेटोकोर प्रॉपरली अगर अटैच्ड है तो अपना काम हो जाएगा, और अगर नहीं है तो जब तक until every kinetochore is properly attached spindle fibre, तब तक ये एनाफेज की एंट्री को इनहिबिट करके रखेगा। Even single kinetochore is unattached और लैक टेंशन, टेंशन ना हो तो एनाफेज को सीधा इनहिबिट कर दिया जाएगा, क्रोमोसोम अंदर जाएगा ही नहीं। फिर बताया गया है कि अगर टेंशन कम है, फॉल्टी अटैचमेंट है, मतलब अगेन अनअटैच्ड है, तो फॉल्टी अटैचमेंट में जो आपका के एन एल वन है, जो आउटर काइनेटोकोर का कंपोनेंट है, इसको फॉस्फोराइलेट करेगा M P S one kinase. जैसे ही ये फॉस्फोराइलेट कर देगा तो check point assembly MCC complex हो जाएंगे एक्टिवेट, और एमसीसी कॉम्प्लेक्स को के एन एल रिक्रूट कर देगा। रिक्रूट जैसे ही करेगा तो सी डी सी ट्वेंटी को इनहिबिट करेगा मैड एंड बब, और अल्टीमेटली आपका कॉम्प्लेक्स भी इनहिबिट हो जाएगा, सेपरेशन नहीं होगा। तो ये वही कहानी यहाँ पर लिखी हुई है। अब बाद में ये थोड़ा मैंने एमसीक्यू फॉर्म में लिख दिया है एक एक टर्म में, कि जैसे आपसे सीधे क्वेश्चंस अगर पूछे जाएं कि जो आपका एमसीसी है उसमें टोटल कितने प्रोटीन होते हैं, तो फोर प्रोटीन होते हैं, बब आर वन होता है, बब थ्री होता है, मैड टू होता है, सी डी सी ट्वेंटी होता है, एक चीज। फिर अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सीडीसी जो मेड टू है वो किससे बाउंड होता है, मेड टू किससे बाउंड करता है, तो ये बाउंड करता है एपीसी में जो आपका सी डी सी ट्वेंटी होता है उसके साथ ये बाइंड करेगा। अब बात आएगा कि सी डी सी ट्वेंटी की एक्टिविटी को कौन ब्लॉक करता है, तो मैट और बब कलेक्टिवली क्या कर रहे थे, इनहिबिट कर दे रहे थे। और formation of the MCC ultimately किस चीज को इनहिबिट करेगा, एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स को। तो वो बात यहां पर लिख दी गई है, तो इससे आपकी और कनेक्टिविटी अच्छी हो जाएगी। अब बात आती है साइलेंसिंग पे और साथ ही साथ चेक पॉइंट, मतलब कि ये तो चेक पॉइंट एक्टिवेशन की बात हो गई। अगर चेक पॉइंट एक्टिवेट ना हो, एक्टिवेट ना हो तो मतलब साइलेंस है, साइलेंस है तो मतलब करेक्ट अटैच्ड है। अगर करेक्ट अटैच्ड है तो ये ये वाला चेक पॉइंट एक्टिव नहीं होगा। तो वही बात यहाँ पर लिखी हुई है कि जब सारे क्रोमोसोम करेक्टली अटैच्ड हो तो spindle check point assembly pathway silence होता है। जब ये साइलेंस होगा, एक्टिवेट नहीं होगा, तब कौन काम करेगा, प्रोटीन फॉस्फेटेज जो डीफॉस्फोराइलेट करेगा के एन एल वन के लिए, और प्रॉपर काइनेटोकोर से अटैचमेंट होगा, सी डी सी ट्वेंटी एक्टिव होगा विद एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स, और यहाँ पर पूरा सेपरेशन हो जाएगा। तो साइलेंस टर्म भी आए तो आप समझ जाइए प्रॉपर अटैचमेंट की बात हो रही है। और स्पिंडल असेंबली चेक पॉइंट तब पाथवे एक्टिव होगा जब इनकरेक्ट असेंबली हो।
या इनकरेक्ट अटैचमेंट हो। तो भाई ये काफी इंपॉर्टेंट है असेंबली चेक पॉइंट या spindle assembly check point pathway, तो इसको अच्छे से माइंड में रखिए। ठीक, तो इसके बाद ये तो हमने देख लिया हायर यूकैरियोट्स में। बडिंग ईस्ट में भी ये पाथवे चलता है, बडिंग ईस्ट में भी कुछ इसी तरीके का पाथवे होता है, लेकिन उसमें प्रोटीन अलग होते हैं। तो इसको मैं पढ़ाऊंगी, उससे पहले आपको मैं देने जा रही हूँ पांच मिनट का ब्रेक। तो ब्रेक लीजिए और उसके बाद फिर हम इसको पढ़ेंगे। ज्यादा नहीं है, बस ये रह गया है और उसके बाद हमें एक Vedemy कैप्सूल देखना है और फाइनली सेल फ्यूजन। ठीक है, तो इस पाथवे को जरा आप देखिए। तो पांच मिनट का ब्रेक है, पानी पी लीजिए, मैं भी पी लूं, फिर हम मिलते हैं।
तो हो गई बातें। पहले आप लोगों का देख लूं भाई मैसेजेस कि शांति शांति शांति, क्या कौन सी शांति आ गई थी भाई? तो अब ये स्लाइड इसीलिए ओपन करके गई थी। अब फटाफट मुझे समझा दीजिए कि ये क्या पाथवे है और कैसे क्या चल रहा है। हमेशा आप लोग ब्रेक के लिए कहते थे, मैं सोच चलिए आज एक लॉन्ग ब्रेक दे के देखते हैं पांच मिनट, अब फिर देखते हैं क्या बताते हैं क्या नहीं बताते हैं। अब ये जो सबसे ज्यादा हंस रहे हैं प्रिंस है, ऊषा है, <laughs> चलिए बताओ क्या था ये पाथवे। पांच मिनट का समय दे दो ना, तफरी ही काटेंगे। क्यों आया है कुछ समझ में क्या लिखा है? बिल्कुल सिंपल है। देखिए बात हमें करनी है ईस्ट के बारे में कि बडिंग ईस्ट जो है कैसे उसमें सेपरेशन होगा। तो कैसे सेपरेशन होगा, यहाँ पे भी कोई ना कोई चीजें होंगी, भले ही यहाँ पर एमसीसी जैसी बड़ी चीजें ना हो, लेकिन कुछ ना कुछ तो सेपरेशन के लिए होना ही है। तो बस वही चीज हमें करना है। देखिए अब किसी का ध्यान ही नहीं गया स्लाइड पे। अच्छा तो कहाँ था ध्यान भाई आप लोगों का? आखिरी क्लास को कुछ ज्यादा ही हल्के में ले रहे हो आप लोग हैं।
चैट पर ध्यान था सबका। चलिए भाई अच्छी बात है, तो Csir में चैट से ही क्वेश्चंस आ जाए तो अच्छी बात है, फिर क्वेश्चन तो यहाँ से आने वाले हैं। ठीक है, कोई नहीं, लेकिन सिंपल है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ईस्ट है, सेल है तो बड का फॉर्मेशन करेगा, बडिंग ईस्ट है तो बड का फॉर्मेशन करने वाला है, और डिवाइड कर जाएगा तो डॉटर सेल बन जाएँगी नहीं, तो वैसा ही है यहाँ पर भी। तो जब आप बात करेंगे पेरेंट सेल्स की, तो पेरेंट सेल्स के पास एक न्यूक्लियस तो होगा ही होगा, तो ये है एक बड़ा न्यूक्लियस। इसी न्यूक्लियस में ये एरिया कहलाता है न्यूक्लियोलस, और न्यूक्लियोलस में होता है CDC14। तो CDC14 इनएक्टिव रहता है, जब जरूरत पड़ेगी तब एक्टिव होगा। At the same time nucleus की टिप पे जहां पे ये बड का फॉर्मेशन होना होगा, यहाँ पे प्रेजेंट होता है जीडीपी, जिसको कहा जाता है टेम, टेम वन जीडीपी। और ये टेम वन जीडीपी भी इनिशियली इनएक्टिव होता है, जब जरूरत पड़ेगी तब इसका एक्टिवेशन होगा। फिर यहाँ पर ये पूरा बड दिखाया गया है जिससे डॉटर सेल बनेगी, इसमें होता है एल टी ई वन, कुछ इस तरीके से प्रोटीन की कवरिंग, और यहाँ नीचे पेरेंट सेल जो होता है उसके पास होता है किन फोर। तो बड के पास होता है एल टी ई वन और किन जो है वो प्रेजेंट होता है पेरेंट्स, क्योंकि ये आपकी ओल्ड सेल है जिसे पेरेंट सेल्स कहा जाता है, और बड मतलब कि जो आपकी न्यू सेल होने वाली है। न्यूक्लियस है, साथ ही साथ ये जो आपको ग्रीन कलर के थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये असेंबली है, दैट इज असेंबली माइक्रोट्यूब्यूल या स्पिंडल माइक्रोट्यूब्यूल। और स्पिंडल माइक्रोट्यूब्यूल में ही अगर आप टिप की बात करें, एक टिप ये होगी, दूसरी टिप ये होगी, तो ये टिप पर स्पिंडल पोल बॉडी प्रेजेंट होते हैं जिसको कहा जाता है SPB, that is spindle pole body. तो काम की चीज क्या है, काम की बस यहाँ पर तीन चीजें हैं। जब भी आप दूसरी सेल बनाओगे, जब भी आप बड बनाओगे, पूरे तरीके से बडिंग होगी, न्यू सेल का फॉर्मेशन होगा, तो एक तो न्यूक्लियस का ओरिएंटेशन बड़ा मैटर करता है। ओरिएंटेशन इसीलिए मैटर करता है क्योंकि अगर आप टिप की बात करें तो ये कुछ इस तरीके से प्रेजेंट है, आउटर साइड, इनर साइड, या फिर कुछ इस तरीके से लीनियर फॉर्म में प्रेजेंट है। दो टिप है। एसपी स्पिंडल पोल बॉडी बड़ा इंपॉर्टेंट है सेपरेशन के लिए। स्पिंडल पोल बॉडी बहुत इंपॉर्टेंट होता है सेपरेशन के लिए। और सेपरेशन मतलब कि किसका, क्रोमोसोम सेपरेशन या फिर क्रोमेटिड सेपरेशन लिखिए, दैट इज क्रोमेटिड सेपरेशन के लिए, ठीक, ये बहुत जरूरी है। अगर आप इस न्यूक्लियस का ओरिएंटेशन चेंज कर दें और कुछ इस तरीके से चेंज इसको कर दें, यहाँ टिप को इस तरफ लेके आए, दूसरी टिप ऐसी हो, तो सेपरेशन इस तरीके से हो जाएगा, बड में ना जाके लेटरली सेपरेशन हो जाएगा। तो ये दोनों काफी जरूरी होते हैं। At the same time GDP भी बहुत जरूरी होता है, क्योंकि जीडीपी मतलब टेम वन एनर्जी देने वाला है, तो जीडीपी इनएक्टिव है, अगर जीटीपी कर देंगे तो ये एक्टिव हो जाएगा, तो ये जरूरी है। और सीडीसी 40 भी जरूरी है, जो न्यूक्लियस में प्रेजेंट होने वाला सीडीसी 40 फॉस्फेटेज है जो सेपरेशन का काम कराएगा। तो दो पाथवे यहां पर दिखाए गए हैं, अगर प्रॉपर बडिंग हो, इम्प्रॉपर बडिंग हो, तो क्या लिखा हुआ है कि प्रॉपर न्यूक्लियर पोजीशन, अगर पोजीशन न्यूक्लियर की एकदम प्रॉपर थी तो क्या होगा, कुछ इस तरीके से ये न्यूक्लियस में हो गया एलोंगेशन। एलोंगेशन हुआ, सीडीसी 40 जो न्यूक्लियोलस में था वो आ चुका है आपके पूरी सेल के अंदर। तो कुछ इस तरीके से जो अभी आपके न्यूक्लियोलस में था वो पूरे सेल में स्प्रेड हो गया। सीडीसी 40 है एक्टिव, जब ये एक्टिव है तो आपका टेम जीटीपी मतलब अगेन ये एक्टिव हो गया और सेपरेशन हो जाएगा प्रॉपर। तो कुछ इस तरीके से सेपरेशन हो जाएगा और कुछ ये स्पिंडल जो आपको दिख रहे हैं सेपरेट करते हुए एक पोल और दूसरे पोल पे आ जाएंगे। और पूरा ये कैसा है आपका प्रॉपर डिवीजन, प्रॉपर डिवीजन। अब दूसरा इम्प्रॉपर डिवीजन भी हो सकता है, तो यहां पर क्या होगा, न्यूक्लियर पोजीशन इम्प्रॉपर है। जरा इस तरीके से अगर आप देखें तो ये लेटरली अरेंज्ड है, तो एस पी जो है दैट इज एस पी बी, ये स्पिंडल पोल बॉडी कैसी है, लेटरली है, लेटरल है। तो सबसे पहला काम क्या है, सीडीसी 40 इनएक्टिव फॉर्म में ही रहे। तो ये देखिए ये आपका कुछ यहीं पर है, इनएक्टिव फॉर्म में है। जब ये इनएक्टिव फॉर्म में है तो जीडीपी, तो ये भी आपका इनएक्टिव होगा क्योंकि जीटीपी ही नहीं बना, तो जीडीपी है, तो अगेन ये कैसा है, इनएक्टिव है। जब ये आपका इनएक्टिव था तो क्या होगा कि ओरिएंटेशन सही नहीं था, तो चेक पॉइंट यहां पर एक्टिव होगा और पूरे तरीके से आपका फेलियर हो जाएगा सेपरेशन में, तो सेल बन जाएंगी, क्योंकि यहां पर क्या हो गया है कि चेक पॉइंट में जो करेक्शंस होने थे वो नहीं हुए, इसीलिए चेक पॉइंट फेलियर हुआ है। और देन जब सेपरेशन हुआ तो दो सेल बनी, लेकिन दो सेल बनी है तो एक सेल ऐसी है जिसमें लैकिंग है, लैक ऑफ न्यूक्लियस, और दूसरी पॉसिबिलिटीज मल्टीपल न्यूक्लियस।
मल्टीपल न्यूक्लियस। ठीक, तो अब आपको याद क्या रखना है भाई, माइंड में रखना है, अगर प्रॉपर ये न्यूक्लियर ओरिएंटेशन पे डिपेंड करता है, डिवीजन प्रॉपर होगा या नहीं होगा, जो आपका स्पिंडल सेपरेशन है वो प्रॉपर होगा या नहीं होगा, वो डिपेंड करता है न्यूक्लियस पे। तो मान के चलिए अगर आपका प्रॉपर ओरिएंटेशन है, न्यूक्लियर प्रॉपर तरीके से ओरिएंटेड है, पोजिशनड है, तो होगा क्या, सेपरेशन प्रॉपर होगा, जिसमें टेम जीटीपी एक्टिव होगा, सीडीसी फोर्टीन एक्टिव होगा और साथ ही साथ डिवीजन हो जाएगा। इम्प्रॉपर पोजीशन थी तो कैसा होगा, कुछ इस तरीके से डिवीजन होगा, लेकिन दो सेल बनेंगे जिसमें एक में न्यूक्लियस नहीं होगा, दूसरे में मल्टीपल न्यूक्लियस होगा। तो बस इतना ही यहाँ पर माइंड में रखना है। और ये एक तरीके की एक्सपेरिमेंटल कंडीशन के फॉर्म में भी आ सकता है, क्योंकि यहाँ पर ना चेक पॉइंट के बारे में ज्यादा बात ना करके चेक पॉइंट फेलियर की बात करी गई है। एक्चुअली ये कहानी यहाँ पर भी आके रुक सकती थी कि जैसे ही देखा कि ओरिएंटेशन सही नहीं था तो चेक पॉइंट एक्टिव हुआ और पूरी की पूरी सेल आपकी एनाफेज में ही अरेस्ट हो जाएगी या मेटाफेज से एनाफेज ट्रांजिशन पे ही अरेस्ट हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर क्या लिखा है, चेक पॉइंट अगर फेल हो जाए, कि चेक किया और आपका किसी कंडीशन में चेक पॉइंट में फेलियर हो गया और ये पूरा का पूरा इम्प्रॉपर ओरिएंटेशन इसको क्रॉस करके जब फिर डिवीजन होता है तब जाके आपका इस तरीके का न्यूक्लियस बनता है। एक वो मूवी देखी होगी आप लोगों ने, पा, उसमें काइंड ऑफ क्रोमोसोमल वेरिएशंस ही हुए थे। तो वो जो क्रोमोसोमल वेरिएशंस होते हैं, इसका मतलब क्या है कि जब डिवीजन के टाइम क्रोमोसोम में माइन्यूट आपका किसी तरीके का म्यूटेशन हो रहा होता है और जब वो न्यू सेल में जाता है तो ऐसे ही कुछ होता है कि चेक पॉइंट में एबनॉर्मेलिटीज हो जाए, उसको रिकॉग्नाइज ना किया जाए और वो नई सेल में ट्रांसफर्ड हो जाए। तो ऐसा नहीं है कि चेक पॉइंट हमेशा ही काम करते रहेंगे, उनमें भी फेलियर होता है। जब उनमें फेलियर होता है तब जाके आपकी कुछ ऐसी कंडीशन बनती है कि एक न्यूक्लियस होगा एक सेल में, दूसरे में नहीं होगा। ठीक, तो जो आपको बताया है वो यहाँ पर पूरा लैंग्वेज फॉर्म में लिखा हुआ है कि जैसे मेटाफेज, मेटाफेज में आपके क्या माइटोटिक स्पिंडल फॉर्मेशन हो जाता है। स्टार्टिंग में टेम वन जीडीपी फॉर्म में रहेगा तो इनएक्टिव रहेगा, और साथ ही साथ जो आपकी स्पिंडल पोल बॉडी होती है वो बड के पास में, क्योंकि ओरिएंटेशन कुछ ऐसा था कि बड के पास में प्रेजेंट थी एसपीबी। प्रॉपर अगर क्रोमोसोम सेग्रीगेशन हो रहा है तो स्पिंडल एक्सटेंड हो जाएंगे, extension of the spindle microtubule, और डॉटर सेल में एसपीबी पहुंच जाती है बड के अंदर, जिससे क्या हो जाता है, टेम वन एक्टिवेट होगा, एक्टिवेट होगा तो काइनेज कैस्केड पाथवे ओपन हो जाएगा, सीडीसी फोर्टी आपका न्यूक्लियोलस से बाहर निकल के सीधा आ, आ जाएगा पूरी सेल में, और उसके बाद एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स एक्टिवेट होके सेल सेपरेशंस या क्रोमोसोम सेपरेशंस हो जाएंगे। ये बिल्कुल वही पाथवे है, लेकिन जो आपका डायग्राम था वहां पर बस इतना यहां तक मेंशन था सीडीसी फोर्टी। सीडीसी फोर्टी आगे चल के सीडीएच वन को एक्टिवेट करेगा और सीडीएच वन अटैच्ड हो जाएगा किससे, एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स से, लेकिन अनफॉस्फोराइलेट फॉर्म में। तो जैसे ही एनाफेज के पास सीडीएच वन आएगा, सीडीसी ट्वेंटी किसके लिए है, हायर यूकैरियोट्स के लिए, बडिंग यीस्ट में सीडीएच वन। ये भी मैंने आपको कहानी बताई है कि एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स सीडी ट्वेंटी के साथ और साथ ही साथ सीडीएच वन के साथ भी अटैच्ड होता है, तो अटैचमेंट और प्रॉपर आपका सेपरेशन हो जाएगा। लेकिन अगर कोई इम्प्रॉपर न्यूक्लियर पोजीशन थी, इम्प्रॉपर सेग्रीगेशन हुए हैं, तो नो इंसर्शन, एस पी बी अंदर ही नहीं जाएगा बड के। जब सेपरेशन नहीं होगा तो यहां पर एक प्रोटीन है किन फोर, ये रिक्रूट होता है फ्रॉम द पेरेंट कॉर्टेक्स, जो कि हमने डायग्राम में ही देखा है, जो कि इनहिबिटर होता है। ये पेरेंट पे प्रेजेंट होने वाला किन फोर इनहिबिटर होता है टेम वन का, जिससे ये जीडीपी फॉर्म में ही रहेगा, और जीडीपी फॉर्म में रहेगा तो एक्टिवेशन मतलब जीटीपी ही नहीं आया, जीटीपी नहीं आया, सीडीसी फोर्टीन नहीं आएगा, सीडीसी फोर्टीन नहीं आएगा, सीडीएच वन नहीं आएगा, सीडीएच वन नहीं आएगा, एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स एक्टिव नहीं होगा। एक्टिव नहीं होगा तो पूरा काम कंप्लीट नहीं हुआ एनाफेज में, तो प्रिवेंटिंग हो जाएगी माइटोटिक एग्जिट, मतलब एम फेज से आप एग्जिट कर ही नहीं सकते, that is check point failure. और अल्टीमेटली प्रोड्यूस किया जाएगा न्यूक्लियस जो कि एक में ए न्यूक्लिएटेड रहेगा, मतलब न्यूक्लियस एब्सेंट, और दूसरी सेल मल्टी न्यूक्लिएटेड होगी। तो ये भाई पूरा आपके फ्लो डायग्राम के फॉर्म में है। तो अब हम बात कर लेते हैं फाइनल चेक पॉइंट्स पाथवे की, जिन जिन के बारे में हमने पढ़ा। तो मैंने आपको बताया है कि तीन चेक पॉइंट है, जी वन, जी टू, एम। लेकिन ये काम कैसे करेंगे? ये काम सबसे पहले अगर हम बात करें जी वन की, जी टू की, तो ये स्पेशली डीएनए डैमेज पे काम करते हैं। तो डबल स्टैंडर्ड ब्रेक अगर रहे, सिंगल स्टैंड ब्रेक रहे, तो डबल में एटीएम, सिंगल में एटीआर था। एटीएम एटीआर कलेक्टिवली किस चीज को फर्दर एक्टिवेट करते हैं? चेक पॉइंट काइनेज वन या टू हो सकता है। एमडीएम टू एक तरीके का यूबीक्यूटिन लाइगेज है जो बाइंड करके रहता है पी फिफ्टी थ्री से। फॉस्फोराइलेशन अगर आप एमडीएम टू से कर देंगे तो आपका पी फिफ्टी थ्री रिलीज हो जाएगा। जब ये रिलीज हो जाएगा तो फॉस्फोराइलेटेड चेक पॉइंट काइनेज जो है वो आपके पी फिफ्टी थ्री को फॉस्फोराइलेट कर देंगे, इसको एक्टिव कर देंगे। तो पी फिफ्टी थ्री के दो आउटकम हो सकते थे, एक तो एपोप्टोसिस और दूसरा सेल साइकिल को अरेस्ट करना।
तो सेल साइकिल को अरेस्ट करने से करेगा जब, तो पी फिफ्टी थ्री आगे चल के ट्रांसक्राइब करेगा पी ट्वेंटी वन के लिए। यहाँ पर एक और प्रोटीन आया है that is G A double D forty five, GADD forty five को भी ये एक्टिव करता है और पूरा पाथवे आपका रिपेयर में चला जाता है। पी ट्वेंटी वन इनहिबिट कर सकते हैं, सेल साइकिल को अरेस्ट कर सकते हैं, सी डी के को और सेल साइकिल पूरे को आपका बाइंड करके। फिर इसके बाद अगर आप चेक पॉइंट टू की बात करें फॉस्फोराइलेशन, तो ये पूरी आपकी यहाँ पर वो ही कहानी लिखी हुई है जो आपको बताया, पूरा सीक्वेंस में लिखा हुआ है। तो जी वन जी टू अरेस्ट, फिर हम काइनेटोकोर पे आ जाएंगे क्योंकि अब हम एम चेक पॉइंट के बारे में पढ़ रहे हैं। तो अगर काइनेटोकोर अनअटैच्ड है तो कौन सा प्रोटीन था, कुणाल नाम का एक लड़का था, के एन एल आउटर पे था, फॉस्फोराइलेट कौन कर रहा था, एमपीएस कर रहा था। और आगे चल के आपका एमसीसी का पूरा कॉम्प्लेक्स रिक्रूटमेंट होगा, सीडीसी ट्वेंटी की एक्टिविटी को इनहिबिट किया जाएगा, कॉम्प्लेक्स इनएक्टिव होगा, यूबीक्यूटिनेशन नहीं होगा, सेक्यूरिन का सेपरेज फ्री नहीं होगा, no cleavage of the cohesin और सेपरेशन नहीं होगा, और फेज जो है वो अरेस्ट हो जाएगी एनाफेज में, that is spindle assembly check points. लेकिन अगर प्रॉपर अटैचमेंट था तो कुणाल को इनहिबिट करिए, कुणाल और यहाँ पे टेम्बन भी लिखा हुआ है, तो टेम्बन मतलब दोनों की अब कलेक्टिवली यहाँ मैंने बात कर दी, कुणाल मतलब हायर वर्टिब्रेट और टेम्बन मतलब कि बडिंग यीस्ट, दोनों को इनहिबिट कर दीजिए। इनहिबिट होगा तो क्या होगा, टेम वन क्या नहीं कर सकता है, सीडीसी फोर्टी को एक्टिवेट उसने नहीं किया, नहीं किया, सीडीएच वन नहीं आया, सीडीएच वन नहीं आया, promoting complex inactive, promoting complex inactive, तो नो सेग्रीगेशन, तो नो सेग्रीगेशन लिख दिया गया है, माइटोसिस अरेस्ट हो चुका है। तो जितना पढ़ा है उसी को पूरा सीक्वेंस फॉर्म में यहां पर लिख दिया गया है आपके रिवीजन के लिए। यहां पर चाहें तो एक चीज और आप ऐड कर सकते हैं, मैंने केवल और केवल यहाँ पे ये जो पूरा आगे पाथवे लिखा है ये टेम वन के कॉन्टेक्स्ट में लिख दिया। आप चाहें तो के एल एन वन कैसे आपका इनहिबिट होगा, यहाँ पे एक फॉस्फेटेज यूज हो रहा था जिसे प्रोटीन फॉस्फेटेज वन कहा था, जो आगे चल के सारी चीजें मतलब इस पूरे पाथवे को इनहिबिट कर सकता था, तो आप उसको भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो भाई ये बहुत आपके काम का है जो पूरा चेक पॉइंट रेगुलेशन को बताता है, ये पूरा का पूरा जो स्लाइड है। तो अगर एक बार आपने अच्छे से डिटेल में पढ़ लिया है तो इतनी स्लाइड से आपका काम हो जाएगा, क्योंकि इसमें क्लैरिटी आपको समझ में आ जाएगी कि कहाँ पे कौन सा प्रोटीन आने वाला है।
वो जो हमें कंफ्यूजन हो जाता है ना कि डबल स्ट्रैंड एटीएम में क्या आएगा, एटीआर में क्या आएगा, बडिंग यीस्ट के कंसेप्ट में जो हमने टेम वन पढ़ा है उसमें क्या आएगा, इस पूरी स्लाइड से वो सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। अब इसके बाद ये और मैंने एक Vedemy कैप्सूल बनाया है जिसमें हमने बात करी है कि चेक पॉइंट काइनेस टू किसको इनहिबिट करता है। तो चेक पॉइंट काइनेस टू इनहिबिट करता है C D C twenty five A के लिए, जो जी वन अरेस्ट को शो करेगा आगे चल के। Check point kinase A one inhibit करता है C D C twenty five C के लिए, जो जी टू अरेस्ट करेगा। पी फिफ्टी थ्री आपका फॉर्मेशन करेगा पी ट्वेंटी वन का, जो आगे चल के सी डी के टू को इनहिबिट करेगा, जी वन अरेस्ट होगा। फिर इसके बाद अगर आप पी फिफ्टी थ्री की बात करें तो ये अगेन आपका प्रोटीन जो है सिंथेसाइज करेगा गार्ड फोर फाइव और साथ ही साथ सी डी के वन के लिए इनहिबिट कर देगा और आपका जी टू अरेस्ट हो जाएगा। पी फिफ्टी थ्री आगे चल के P fifty three R two बनाता है जो रिपेयर पाथवे में जाएगा। बर्ड की बात करें तो बर्ड किसको इनहिबिट करता है, सी डी सी ट्वेंटी के लिए, एनाफेज अरेस्ट हो जाएगा। मेड की बात करें तो मेड भी सी डी सी ट्वेंटी को ही इनहिबिट करेगा, एनाफेज अरेस्ट हो जाएगा। और उसके बाद के एन एल की बात करें जो किसको आपका इनहिबिट करता है, अगर एक्टिव हुआ तो एक्टिव कर देगा टेम वन के लिए, इनहिबिट हुआ तो टेम वन के लिए इनहिबिट करेगा। सी डी सी फोर्टीन इनहिबिट होगा, माइटोटिक एग्जिट अरेस्ट हो जाएगा। तो ये सारे आपके प्रोटीन हैं कि कौन किस पे जाके अटैक करेगा और फाइनल आउटकम क्या होनी चाहिए। ये सारे आपके दो दो मार्क्स में डायरेक्ट पूछे जा सकते हैं कि कौन सा प्रोटीन क्या कर, तो ये पूरे चेक पॉइंट के इंपॉर्टेंट प्रोटीन हैं। चेक पॉइंट रेगुलेशन में आपके कौन कौन से प्रोटीन आएंगे, कौन किसको इनहिबिट करेगा, अल्टीमेटली आउटकम क्या होगा। ये आपका सेल फ्यूजन का एक्सपेरिमेंट है, इसे आपने क्वेश्चंस में भी कई बार देखा होगा कि ये जो एक्सपेरिमेंट है, राव ने ये एक्सपेरिमेंट दिया था जिसमें किया क्या गया था कि हर एक स्टेज के न्यूक्लियस को लिया, ये एस फेज का न्यूक्लियस है, ये जी वन फेज का न्यूक्लियस है और दोनों को फ्यूज किया गया। यहाँ पर एस फेज है, जी टू फेज है, दोनों को लिया, फ्यूज किया गया। ये आपका जी वन फेज का था, जी टू फेज का था, दोनों को लिया, फ्यूज किया। और उसके बाद पॉसिबल आउटकम दिखाए गए हैं। तो पॉसिबल आउटकम के लिए मैंने एक टेबल मेंशन करी है, ऑल्दो यहाँ पर बस लिखा हुआ है कि क्या उसका आउटकम होगा, इसके पीछे रीजन क्या था वो नहीं दिया गया है। तो आप इस टेबल पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको फ्यूजन का कॉम्बिनेशन, आउटकम और उसके पीछे रीजन क्या है वो मिल जाएगा। तो पहला फ्यूजन क्या है, G one phase plus S phase. अगर आप जी वन को एस से फ्यूज कर दें तो आप देखेंगे कि DNA induction of DNA synthesis in G one nucleus.
तो इसमें आप देखेंगे तो होगा क्या कि पहले एस फेज का न्यूक्लियस तो ऑलरेडी सिंथेसिस कर रहा, कर, कर लिया था, लेकिन जो जी वन का था वो आगे चल के एस फेज में जाना है। तो इसमें क्या होगा कि जो जी वन का न्यूक्लियस है वो उसमें इंडक्शन हो जाएगा डीएनए सिंथेसिस का। क्यों? क्योंकि एस, एस फेज कंटेन कुछ ऐसे फैक्टर जो इंड्यूस करेंगे डीएनए सिंथेसिस को, which can diffuse into the G one nucleus. हुआ क्या है, डायग्राम से समझिए। ये है आपका जी वन का न्यूक्लियस और ये है आपका एस फेज का न्यूक्लियस। तो एस फेज के न्यूक्लियस के पास कुछ ऐसे फैक्टर हैं, ऐसे फैक्टर हैं जो सिंथेसिस के लिए हैं। तो जब आप इन दोनों को फ्यूज कर दोगे तो ये जो एस फेज के पास सिंथेसिस वाले फैक्टर है वो डिफ्यूज आउट होके जी वन के पास जा सकते हैं। तो जब ये डिफ्यूज आउट होके इस जी वन के पास जाएंगे तो होगा क्या कि आपका जो जी वन का है वो इमीडिएटली एस फेज में चला जाएगा, क्योंकि अब वो तैयार तो था, उसको आगे चल के एस फेज में ही जाना था, लेकिन आपने क्या किया कि ऑलरेडी जो फैक्टर्स थे जो उसको जरूरी थे अब उसको वो नहीं सिंथेसाइज करने की जरूरत है, ऑलरेडी डिफ्यूजन के थ्रू उसके पास पहुंच गए हैं, तो ये इमीडिएटली चला जाता है। ठीक है, तो यहां पर क्या होगा, जी वन का न्यूक्लियस इमीडिएटली एस फेज में शिफ्ट कर जाएगा। ये बिल्कुल वैसा सा है कि दो दोस्त थे, एक दोस्त पैदल जा रहा था एक शॉप पे और दूसरा दोस्त उसी शॉप पे जा रहा है एक कार के साथ। ठीक, तो उसके पास क्या है, कार है, दोनों का डेस्टिनेशन प्लेस एक ही है। तो वो क्या करेगा कि अपने दूसरे दोस्त को भी कार पे ही बैठाएगा और लेके चला जाएगा। तो क्या होगा, टाइम रिड्यूस हो जाएगा, क्योंकि जी वन को भी वहीं जाना है, एस तो ऑलरेडी वहीं का है तो वहीं जा ही रहा है। तो फिर करेगा क्या कि एस फेज उसकी थोड़ी सी मदद कर देगा, तो एस का जो न्यूक्लियस है थोड़ा मदद कर देगा और जी वन फेज को वो चीजें दे देगा जो जरूरी है। तो क्या होगा, जी वन इमीडिएटली एस फेज में चला जाएगा। रीजन क्या हुआ जाने का इमीडिएटली, क्योंकि S phase cell contain factor that induce DNA synthesis which can diffuse into G one nucleus. तो समझ में आया कि क्यों जी वन ने इंड्यूस कर दिया इमीडिएटली डीएनए सिंथेसिस को। चलिए अब बात करें, मैं जी वन फेज को जी टू फेज से, आ, फ्यूज करा दूं। एक सेल है जो जी वन फेज में है, दूसरी सेल है जो कि जी टू फेज में है, दोनों को अगर हम कर दें तो क्या होगा। तो आउटकम निकला था कि no DNA synthesis in G one nucleus, delay entry in M phase for G two nucleus. तो अगर दोनों को जी वन और जी टू को आप फ्यूज करना तो दोनों का काम बिगड़ चुका है। दोनों का कैसे काम बिगड़ चुका है, ये जी वन जो है आगे जाने वाली थी कहां पे, जी वन आगे जाने वाली थी एस फेज में, तो भाई ये एस फेज भी इसकी बेचारी की बिगड़ गई, नो डीएनए सिंथेसिस, तो ये भी इसका गड़बड़ हो गया। और जी टू को आगे कहाँ जाना था, जी टू आगे जाएगी एम फेज में, तो बेचारी का ये भी काम बिगड़ चुका है, तो ये भी काम दोनों गड़बड़ हो जाते हैं। तो क्यों ऐसा हुआ है? क्योंकि जो जी टू फेज का सेल है वो वापस नहीं जा सकता डीएनए सिंथेसिस में, ये आपको पता है, क्योंकि एक बार जब आपकी सेल एक फेज से दूसरी फेज में आती है तो वो इरिवर्सिबल कमिटमेंट को शो करती है। अगर कोई फेज आपकी एस फेज से क्रॉस करके जी टू में आई है तो वो सिंथेसिस दोबारा नहीं करना शुरू करेगी। तो G two phase do not, G two phase cell do not induce DNA synthesis in G one, क्योंकि बेचारी वो निकल आई थी, उसने सिंथेसिस कर लिया। अब जैसे ही वो निकली तो एस फेज के जो सीडी के साइक्लिन थे उनको वहीं छोड़ के आगे डिग्रेड कर दिया। तो जी टू के पास ऐसा कुछ था नहीं कि वो जी वन को दे दे और कह दे कि भाई आप तुरंत ही डीएनए सिंथेसिस करा लीजिए। तो वही चीज लिखी है कि जी टू कभी भी इंड्यूस नहीं करेगा डीएनए सिंथेसिस इन जी वन, और जी वन फेज फैक्टर डिले कर देते हैं जी टू न्यूक्लियस को। अब ये कहानी क्या है? ये कहानी ये है कि जब आप दो, दो सेल को आपस में फ्यूज कर देते हो तो या तो वो दोनों साथ साथ काम करेंगी, या अगर एक इनहिबिट हुआ तो दूसरा बेचारा ऑटोमेटिक इनहिबिट हो जाएगा। तो समझने की कोशिश करिएगा, ऐसी कंडीशन में हुआ क्या है कि जो आपकी जी वन फेज से आपने सेल को निकाला था वो जी वन में थी, अब उसको अगर कहीं से एस फेज की चीजें मिल जाती तो वो एस फेज में चला जाता और फिर जी टू में आ जाता, दोनों जी टू में आते आगे चल के एम फेज में चले जाते। लेकिन एस फेज का सामान जी वन को कौन दे, कोई है ही नहीं यहाँ पे। दूसरी सेल जी टू में है, इसके पास एस का कोई सामान था नहीं, तो ये सेल आपकी एस फेज में ही रह जाएगी, मतलब जी वन में ही रह जाएगी, एस को ये क्रॉस ही नहीं करेगी। तो जब एस को क्रॉस नहीं करेगी तो जी टू जो है ना वेट ही करेगा जी वन का, आ जाइए दोनों साथ में आ जाएंगे तो एम फेज में चले जाएंगे। तो बेचारा जी टू भी पिटा क्योंकि ये एम फेज में नहीं जा पा रहा है, तो डिले एम फेज हो गया और जी वन आपका आएगा ही नहीं एस फेज में। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि फैक्टर ही नहीं है एस फेज का। तो समझ में आया, जी वन में कोई भी डीएनए सिंथेसिस नहीं होगा और जी टू वाला जो है वो एम फेज में डिले एंट्री को शो करेगा, कुछ नहीं होगा। और अब एक चीज और मैं बता दूं, ये नेचुरल कंडीशन नहीं है, ये नेचुरल कंडीशन नहीं। आपने एक सेल थी जो एस फेज में अपना काम कर रही थी उसको निकाल दिया, और एक फेज जो जी टू में काम कर रही थी उसको निकाल दिया, दोनों को फ्यूज कर दिया, कुछ नहीं दे रहे हैं और देख रहे हैं क्या आगे होगा कुछ। तो कैसे कुछ होगा, क्योंकि एस फेज, ये जो जीवन है आप समझ लीजिए एक छोटा सा बच्चा है, तो एक छोटा सा बच्चा है तो वो खुद से कुछ नहीं करता। जब आप उसकी उंगली पकड़ के उसको बाहर निकाल जा, लेके जाओगे तब जाके वो एक कमरे से जाएगा और दूसरे कमरे में जाके प्रवेश करेगा। तो ये जो जीवन एक आपका छोटा बच्चा है, इसको अगर दूसरे कमरे एस फेज में जाना है तो कोई ना कोई चाहिए है जो इसको एस फेज में लेके जाए। जीवन के पास नहीं है वो चीज है, तो ये जीवन में ही बैठा रहेगा, एस फेज में जाएगा ही नहीं। और जो बेचारा जी टू वाला है वो एम फेज में कैसे जाए, क्योंकि उसके पास एक दूसरी सेल है जो बैठी हुई है जीवन में। तो दोनों का ही काम बिगड़ गया ऐसी स्टेज में। तो समझ में आया? तीसरा आउटकम क्या है, एस फेज और जी टू फेज। एस फेज को जी टू फेज में कर दें तो इसमें क्या होगा, कंटिन्यू डीएनए सिंथेसिस होता रहेगा इन एस फेज न्यूक्लियस, लेकिन जी टू जो है वो डीएनए रेप्लिकेट नहीं करेगा। तो ये तो सिंपल बात है भाई, जी टू क्यों वापस जाएगा, लेकिन एस फेज में डीएनए सिंथेसिस होता रहेगा क्योंकि वो सारी मशीनरी एस फेज के पास है। तो यहाँ पर बहुत ज्यादा किसी का काम नहीं बिगड़ने वाला है। काम ऐसे नहीं बिगड़ेगा कि जैसे ही आपका एस फेज कंप्लीट हो जाएगा डीएनए सिंथेसिस, दोनों जी टू में आएंगे और आगे चल के काम कर सकते हैं। तो कहानी यहाँ पर वही है कि जी टू फेज जो है आर प्रिवेंटेड, कब तक आपकी आ, मतलब डीएनए रेप्लिकेशन में वापस नहीं आएगी, लेकिन जो एस फेज है वो कंटिन्यू डीएनए सिंथेसिस करेगा। तो इसमें क्या है, इसमें दोनों साथ साथ थे, इसमें दोनों एकदम अलग अलग हैं और इसमें दोनों को एक दूसरे से कोई मतलब नहीं। एस फेज में अपना काम हो रहा है, जी टू में अपना काम हो रहा है ना। एस जो है सिंथेसिस करने के बाद भले जी टू में आए, लेकिन जी टू जो है ना ही एस फेज में जा रहा है ना आगे जा रहा है। इसके बाद कहानी आती है एस फेज को अगर एम फेज में डाल दिया जाए तो भाई अब गड़बड़ हो सकता है। क्या गड़बड़ हो सकता है, क्योंकि एस फेज में क्या हो रहा है, डीएनए सिंथेसिस हो रहा है। ये बहुत इंटरेस्टिंग है, देखिएगा जरा। एस फेज में होता है DNA synthesis plus M phase के पास क्या है, एम फेज के पास कंडेंस करने वाला मटेरियल है, कॉन्डेंसिन जो हमने पढ़ा था एम फेज में है। तो एम फेज की सेल के पास कंडेंसिन है, क्योंकि एम फेज मतलब प्रोफेज और प्रोफेज मतलब डीएनए को पूरे तरीके से कंडेंस करने वाला, और एस फेज में डीएनए बन रहा है। तो होगा क्या कि डीएनए जैसे जैसे एस फेज में बनेगा, यहां से डिफ्यूजन के थ्रू कंडेंसिन जाएगा और उस एस फेज के डीएनए को पूरे तरीके से कंडेंस करने लगेगा। तो ये यहां पर इफेक्ट पड़ता है कि प्रीमेच्योर क्रोमोसोमल कंडेंसेशन होने लगता है एस फेज में। क्यों हुआ? क्योंकि एम फेज के पास जो कंडेंसेशन था वो जाने लगा एस फेज के पास। तो रीजन क्या है, जो एम फेज में कुछ फैक्टर होते हैं जैसे कंडेंसेशन, जो क्रोमोसोम कंडेंसेशन करते हैं, ये अफेक्ट करते हैं एस फेज के न्यूक्लियस को।
जीवन फेज में भी अगर आप एम फेज को कर दें तो जीवन फेज का काम क्या है? साइज बड़ा करना, nutrient, organelle duplication. At the same time यहां पर भी डीएनए है और ये डीएनए कैसा है? जीवन फेज में जो डीएनए है वो आपका क्रोमेटिन है। तो क्रोमेटिन है मतलब कि नेटवर्क है। एम फेज के पास क्या है? कंडेंसिन है। तो ये क्या करेगा कि जीवन फेज में जो आपका जीवन फेज में जो आपका डीएनए क्रोमेटिन था उन सबको, इसको क्रोमेटिड ना लिखे नहीं तो फिर वो ही चला जाएगा, दैट इज क्रोमेटिन। तो भाई जैसा कि आपका क्रोमेटिन था ये क्या कंडेंसिन मिल गया एम फेज का, फिर से प्रीमेच्योर क्रोमोसोमल कंडेंसेशन हो गया इन जीवन फेज। तो एम फेज सेल इंड्यूस करेगा chromosomal condensation in G one phase. तो समझ में आया कि कैसे ये एक दूसरे के साथ अफेक्ट करती हैं। तो ये कहलाता है आपका सेल फ्यूजन एक्सपेरिमेंट। ठीक, तो समझ में आया? कहीं कोई कंफ्यूजन तो नहीं है किसी को? ठीक।